हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप सबकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। आपकी तैयारी में कुछ ऐड ऑन करने के लिए हम pt 365 का करंट अफेयर डिस्कस कर रहे हैं। इस लेक्चर में हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का 365 डिस्कस कर रहे हैं और ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का फोर्थ लेक्चर है। इसके पहले थ्री लेक्चर्स आ चुके हैं। आइए देखते हैं हम आज क्या-क्या डिस्कस करेंगे। आज हम biotechnology और IT and Computer ये दोनों टॉपिक डिस्कस करेंगे। और ये टॉपिक डिस्कस करने से पहले हम इनके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो आइए हम देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है क्लोनिंग से रिलेटेड। क्लोनिंग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर ध्यान देना है। पहला है, पहला कथन है, समान अनुवांशिक सामग्री होने के बावजूद क्लोन हमेशा मूल जीव जैसे नहीं दिखते हैं। समान अनुवांशिक सामग्री होने के बावजूद क्लोन हमेशा एक जीव जैसे नहीं दिख, मूल जीव जैसे नहीं दिखते हैं। दूसरा कथन है, क्लोनिंग द्वारा एक संपूर्ण जीव का निर्माण तो किया जा सकता है, लेकिन एक स्वतंत्र कोशिका सिंगल सेल का निर्माण नहीं किया जा सकता है। इन दोनों में से कौन सा कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, या इनमें से कोई नहीं। आप इसको पॉज करके अपना राइट आंसर दें। इसका राइट आंसर है केवल एक, ए ऑप्शन सही है, क्योंकि समान अनुवांशिक सामग्री होने के बावजूद क्लोन हमेशा मूल जीव जैसे दिखाई नहीं देते हैं। ये राइट आंसर है। क्यों नहीं दिखाई देते हैं? क्योंकि एक जैसे दिखना काफ़ी हद तक एनवायरनमेंट पे, पर्यावरण पे डिपेंड करता है। कैसा पर्यावरण है, गर्म वातावरण है, ठंडा वातावरण है, उस हिसाब से वो दिखेंगे, भले उनकी अनुवांशिक सामग्री सेम है। दूसरा गलत क्यों है? क्योंकि क्लोनिंग द्वारा एक संपूर्ण जीव का निर्माण तो किया जा सकता है, लेकिन स्वतंत्र कोशिका का निर्माण नहीं किया जा सकता। ये गलत इसलिए है क्योंकि अगर संपूर्ण जीव का निर्माण किया जा सकता है तो स्वतंत्र कोशिका का भी निर्माण किया जा सकता है, क्योंकि जीव का निर्माण अल्टीमेटली कोशिका से ही तो होता है, इसीलिए ये कथन गलत है। अब राइट, राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके या किनके निर्माण में डीएनए ओरिगामी विधि का उपयोग किया जाता है? डीएनए ओरिगामी ये काफ़ी अभी न्यूज में था, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। डीएनए ओरिगामी विधि का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? आणविक कैंची के निर्माण में, आणविक मोटर के निर्माण में, डीएनए या स्टोरेज चिप के निर्माण में। सही विकल्प चुनना है। क्या केवल एक सही है, केवल दो सही है, केवल तीन सही है, या सभी सही हैं? अब वीडियो पॉज करके अपना राइट आंसर दें। इसका राइट आंसर है आणविक मोटर, बी, केवल दूसरा सही है। आणविक मोटर के निर्माण में ये डीएनए ओरिगामी मेथड का उपयोग किया गया है।
आइए हम पहला टॉपिक डिस्कस करते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड टेक्नोलॉजी। ये है क्या? यह गुणों में वांछित परिवर्तन के लिए कोई भी प्लांट्स या बैक्टीरिया या वायरस या कोई भी एनिमल्स हैं, उन पे हम डीएनए में प्रत्यक्ष रूप से कोई भी जोड़ तोड़ करते हैं, उनमें मैनिपुलेशन करते हैं, इसे ही हम जेनेटिकली मॉडिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। जीनोम एडिटिंग एडिटिंग के प्रमुख तरीके इसमें दिए गए हैं। एक है क्रिस्पर कैस नाइन के द्वारा किया जाता है, दूसरा है एंडोन्यूक्लियो एंडोन्यूक्लीज या मेगा न्यूक्लीज की होमिंग के द्वारा मूल स्थान पर स्थापित किया जाता है इसको, और तीसरा है साइट डायरेक्टेड न्यूक्लीज। इनके बारे में आगे आगे हम अभी डिस्कस करेंगे। भारत में जीनोम एडिटिंग को नियंत्रित करने वाले कानून जैव विविधता अधिनियम, औषधि प्रसाधन सामग्री अधिनियम, ये कानून दिए गए हैं जिनके द्वारा जीन एडिटिंग को नियंत्रित किया जाता है। सब टॉपिक है जीनोम एडिटिंग। ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने जीनोम संपादित पौधों के जैव सुरक्षा मूल्यांकन संबंधी अभी दिशा निर्देश जारी किए हैं। उन दिशा निर्देशों के अंतर्गत पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के कुछ नियमों से साइट डायरेक्टेड न्यूक्लीज एस डी एन वन और एस डी एन टू जीनोम संपादित पादपों को छूट दी गई है। यह छूट वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा पहले दी गई रियायत पर आधारित है। यह अनुवांशिक मूल्यांकन समिति के माध्यम से जीएम फसलों की स्वीकृति के लिए लंबी प्रक्रिया से बचने के लिए दी गई दी गई है। जीनोम संपादित पौधों के लिए दिशा निर्देश कुछ दिए गए हैं कि विकास के संदर्भ में अनिवार्य में अनिवार्य डेटा पर विनियामकी फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा और दिशा निर्देशों का दायरा यह है कि साइट निर्देशित न्यूक्लियस एसडीएन का उपयोग करने वाले जीनोम संपादन तकनीकों का उपयोग करके विकसित पादपों और उनके उत्पादों तक ही सीमित है। जैव प्रौद्योगिकी विभाग के बारे में देख लीजिए, इनका कार्य क्या है? विश्वविद्यालय और आयोग उद्योग स्तर पर सहभागिता को बढ़ावा देना और कोशिका आधारित टीकों का निर्माण, जैव सुरक्षा संबंधी दिशा निर्देश विकसित करना आदि ये सारे जैव प्रौद्योगिकी विभाग के मुख्य कार्य हैं। बीटी कॉटन आप जानते ही होंगे, एक जीएम फसल है। इसमें पौधे पौधे को कीट के हमले से बचाने के लिए बैसिलस थुरिंजिएंसिस नामक बैक्टीरिया से इसको संकरित कराया जाता है, जिससे बीटी कॉटन बनता है। यह भारत सरकार द्वारा 2002 में व्यावसायिक खेती के लिए स्वीकृत कर दिया गया था। बीटी कॉटन को 2002 में ही स्वीकृत कर दिया गया था।
अभी जीएम फसलों में क्या किया गया है कि टिश्यू कल्चर के माध्यम से इनमें कोशिकाओं को तैयार किया जाता है। जीएम फसलों को टिश्यू कल्चर के माध्यम से कोशिकाओं को तैयार किया जाता है, जहां वे पौधों के रूप में विकसित किए जाते हैं। साथ ही इन पौधों द्वारा उत्पादित बीज में नए डीएनए सम्मिलित हो जाते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलों के लाभ क्या हैं कि इनमें उत्पादकता में वृद्धि होती है, फसल हानि कम होती है, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित होती है, पोषण संबंधी सुरक्षा सुनिश्चित होती है और मृदा की उर्वरता बनी रहती है। और इनसे जुड़ी चिंताएं क्या हैं? पर्यावरण चिंताएं हैं। पर्यावरण चिंताओं में क्या? अनुवांशिक दूषण और सुपर वीड्स का उत्पन्न होना। सुपर वीड्स यानी कि कुछ ऐसे चारे उत्पन्न हो जाते हैं इनके कारण, जीएम फसलों के कारण, जो कि फिर हानिकारक तत्वों के, हानिकारक कीटनाशकों के द्वारा भी नष्ट नहीं होते हैं। आर्थिक इनकी उपज के बारे में गलत दावे किए जाते हैं कि आप एक, एक एकड़ में इतना अनाज बोएंगे तो चालीस गुना होगा, साठ गुना होगा। ये गलत दावे पेश किए जाते हैं, जिससे किसानों को आर्थिक हानि भी उठानी पड़ जाती है कभी-कभी। मानव एवं पशु स्वास्थ्य की जैव सुरक्षा, मतलब इनको कम समय पर रिसर्च करके ही बाज़ार में उतार दिया जाता है, जिससे मानव एवं पशु स्वास्थ्य भी प्रभावित होते हैं। और नैतिक कारपोरेट्स का अत्यधिक प्रभावी हो जाता है, कारपोरेट्स ही इस पर पूरा शासन करने लगते हैं। जीएम फसलों में क्या करते हैं लोग कि इनकी पुनः उत्पादकता प्रदान करने वाले जीन को नष्ट कर देते हैं, जिससे किसान इन जो जीएम फसलों, जीएम फसल हैं इनसे अपना बीज तैयार नहीं कर पाते, जिसके कारण इनको बार-बार मार्केट से ही फसल खरीदनी पड़ती है, फसल के लिए बीज खरीदना पड़ता है, सॉरी। जीनोम संपादन प्रौद्योगिकी और ट्रांसजेनिक प्रौद्योगिकी, ये जीन एडिटिंग के भी दो प्रौद्योगिकी हैं। दोनों के तहत सजीव में जीन, सजीव के जीनोम में परिवर्तन किया जाता है। हालांकि दोनों के बीच कुछ अंतर भी हैं। जीनोम संपादन यानी कि जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजी में सजीव के जीनोम में लक्षित जीन को हटाने और उसमें परिवर्तन करने की तकनीक है। इसके परिणामस्वरूप निर्धारित उद्देश्य के तहत चयनित और वांछित लक्षणों वाले सजीव निर्मित होते हैं। एडिटिंग, एडिटिंग में क्या करते हैं कि हम लोग हटाते हैं किसी भी चीज़ को, जैसे कुछ गलत लिख दिया तो उसको एडिट करके माइनस कर देते हैं और फिर उसमें फिर वांछित परिवर्तन कर लेते हैं। तो यही है जीन, जीन एडिटिंग। जो भी जीन गड़बड़ है उसको निकाल के वांछित जीन को ऐड कर देते हैं। और ट्रांसजेनिक प्रौद्योगिकी क्या है? किसी सजीव के जीनोम को कृत्रिम संसाधनों द्वारा किसी अन्य प्रजाति के एक या अधिक विदेशी डीएनए अनुक्रमों को प्रवेश करा के बदल दिया जाता है। जीनोम एडिटिंग में उसी जीव के जीन में हेरफल, हेरफेर किया जाता है। मतलब अगर ये एक जी-, एक जीन खराब है, इसको निकाल के दूसरा जीन ऐड कर देते हैं उसी के बॉडी का। लेकिन ट्रांसजेनिक प्रौद्योगिकी में किसी अन्य प्रजाति से लेते हैं। जैसे अभी आपने न्यूज़ में सुना होगा कि एक व्यक्ति को सुअर का, सुअर के हृदय का हृदय लगाया गया है, सुअर का, सुअर का हृदय ट्रांसप्लांट किया गया है।
तो ये क्या होगा? ट्रांसजेनिक प्रौद्योगिकी के तहत आएगा, जिसमें कृत्रिम साधनों द्वारा किसी अन्य प्रजाति से एक या अधिक विदेशी डीएनए अनुक्रमों को प्रवेश करके बदला जाता है। जीएम फसलों के विनियम से संबंधित कुछ निकाय हैं, ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा नहीं पूछेगा। अन्य संबंधित सुर्खियां देख लेते हैं। अनुवांशिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति ने Dhara mustard hybrid one one D M H one one नामक ट्रांस ट्रांसजेनिक हाइब्रिड सरसों की खेती के लिए पर्यावरणीय मंजूरी देने की सिफारिश की है। D M H one D M H one one ये क्या है? ये सरसों की जीएम फसल है, सरसों की जीएम फसल है जिसे अभी मंजूरी देने की सिफारिश की गई है। इसको याद रखिएगा, डी एम एच वन वन ये सरसों की सरसों की हाइब्रिड फसल है, यानी कि जीएम फसल है। इसका व्यावसायिक उपयोग क्या होगा? इसका व्यावसायिक उपयोग भारतीय अनुसंधान कृषि परिषद की निगरानी में बीज अधिनियम 1966 के प्रावधानों के तहत ही किया जाएगा। अब ये Dhara mustard hybrid H one one क्या है, विकास करता है इसका कौन है? दिल्ली विश्वविद्यालय। और प्रयुक्त प्रक्रिया क्या है? इसमें early Heera two mutant bar star जो कि यूरोप का है, यूरोप की किस्म है, है सरसों की ही किस्म, अर्ली हीरा टू म्यूटेंट जिसको बार स्टार भी कहते हैं, और भारतीय किस्म वरुण वर्नेज लाइन के मध्य क्रॉस ब्रीडिंग के द्वारा क्रॉस ब्रीडिंग के द्वारा D M D M H one one को विकसित किया गया है। अर्ली हीरा टू म्यूटेंट और वरुण ये दो सरसों की फसल हैं, इनमें क्रॉस म्यूटेशन की क्रॉस ब्रीडिंग की गई है जिसके द्वारा D M H one one फसल का विकास किया गया है। इसमें शामिल बर्नेज नामक पहला जीन प्रोटीन का निर्माण करता है और यह प्रोटीन पादप के परागण में उत्पादन को बाधित करता है। जैसे अभी पहले हम डिस्कस कर रहे थे कि जीन एडिटिंग में क्या करते हैं कि ये फसल की पुनः उत्पादन की क्षमता को समाप्त कर देते हैं जीन एडिटिंग के द्वारा। तो बर्नेज नामक जो जीन है ये यही करता है। बर्नेज लाइन फसल में एक बर्नेज जीन होता है, ये प्रोटीन का निर्माण करता है और यह प्रोटीन क्या करता है कि पराग पराग जो है तो फसल का जो पराग होता है उसकी उत्पादन की क्षमता को समाप्त कर देता है। इस प्रकार पादप की नर जनन क्षमता समाप्त हो जाती है और नया बीज नहीं बन पाता है। इसमें शामिल जो बारस्टर नामक दूसरा जीन है, जो बारस्टर सरसों की फसल है जो यूरोपियन है, इसके द्वारा पादप की नर जनन क्षमता को पुनः स्थापित किया जाता है। तो बर्नेज के द्वारा इसकी उत्पादन क्षमता खत्म की जाती है और बारिस्टर द्वारा उत्पन्न फिर से पुनः स्थापित की जाती है उत्पादन क्षमता। इसके परिणामस्वरूप उत्पन्न एफ वन किस्म से उपज अधिक होती है और इस किस्म से बीज अनाज भी पैदा होने लगता है।
और संबंधित सुर्खियां क्या हैं? सरकार ने B G two R R F का फील्ड ट्रायल करने के लिए अनापत्ति प्रमाण पत्र जारी किया है। यह बीटी कपास की एक शाकनाशी, सहिष्णु और कीट प्रतिरोधी फसल है। बीटी कॉटन की ही एक किस्म है B G two R R F, ये याद रखिएगा। B G two R R F BT cotton की एक फसल है जो कि शाकनाशी और कीट प्रतिरोधी किस्म है। भारत ने देश में केवल बी जी वन और B G two G M कपास के व्यावसायिक उपयोग की अनुमति दी है। B G two R R F अनुमोदन से अलग अलग चरणों में लंबित है, अभी इसका अनुमोदन नहीं किया गया है, लंबित है। वर्तमान में उपलब्ध B G two R R F अमेरिकी बोलवर्म जैसे विनाशक कीटों के हमले से सुरक्षा प्रदान करता है। दूसरा टॉपिक देख लेते हैं। दूसरा टॉपिक है site directed nuclease technology, S D N technology. S D N technology का उपयोग जीनोम संपादन में किया जाता है। साइट डायरेक्टेड न्यूक्लियस टेक्निक, इस टेक्निक के बारे में ये तीन तरीके से काम करती है, S D one, S D N one, S D N two और एस डी एन थ्री। इसको जूम इन कर लेते हैं। एस डी एन वन क्या है? इसके तहत बाह्य डी एन ए या बाहरी अनुवांशिक सामग्री को शामिल किए बिना पौधे के जीनोम में एक डबल स्ट्रैंडेड काट छाट की जाती है। मान लेते हैं सरसों का ही उदाहरण लेते हैं, तो सरसों का जो भी डी एन ए है इसमें किसी दूसरे का डी एन ए नहीं मिलाया जाएगा, इसी में काट छाट की जाएगी। जैसे सरसों के डी एन ए मान लेते हैं कि ये एक यहाँ पे एक जीन है, इसमें कोई ना कोई विकृति है, तो इस जीन जीन को हटा देते हैं और फिर पुनः दो चीज़ों को आपस में जोड़ देते हैं। तो ये क्या है, एस डी वन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आएगा। अब S D S D N two में क्या करते हैं कि डबल स्टैंडर्ड काट छांट की जाती है और जब कोशिका द्वारा काट छांट की मरम्मत की जा रही होती है तब सहयोगी के रूप में एक छोटा न्यूक्लियोटाइड टेम्पलेट प्रेषित किया जाता है। ये बाहर से एक न्यूक्लियोटाइड इसमें प्रेषित किया जाता है। इस टेम्पलेट को कोशिका द्वारा मरम्मत के लिए उपयोग कर लिया जाता है। और एस डी एन थ्री टेक्नोलॉजी में क्या करते हैं कि डबल स्ट्रैंडेड काट छांट को प्रेरित करता है डी एन ए, हालांकि इसमें जीन या अनुवांशिक सामग्री के अन्य अनुक्रम से युक्त टेम्पलेट शामिल होता है। इसे कोशिका अपनी प्राकृतिक मरम्मत प्रक्रिया के दौरान काट छांट की मरम्मत के लिए उपयोग करती है। इसके परिणामस्वरूप अनुवांशिक सामग्री का समावेश परिलक्षित होता है। एस डी एन तकनीक डी एन ए काट छांट स्थल पर विशिष्ट छोटे परिवर्तनों के लिए डी एन ए काट छांट और होस्ट के प्राकृतिक मरम्मत तंत्र का लाभ उठाना है। कुल मिला के यही है कि ये जीन एडिटिंग ही टेक्नोलॉजी है। एस डी एन, इसमें जो भी डी एन ए खराब खराब डी एन ए होता है या कि दूसरी डी एन ए होता है उसको चेंज करके दूसरा डी एन ए सॉरी उसी डी एन ए को ऐड कर देते हैं, उसका जीन हटा देते हैं, फिर डी एन ए को ऐड कर देते हैं दोनों को। इसके एस डी एन की और कुछ मुख्य प्रौद्योगिकियां हैं जिनका नाम है zinc finger nuclease, transcription activator like effector nuclease और clustered regulator interspector short palindromic repeat.
और इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है CRISPR Cas nine. CRISPR Cas nine ये क्या है कि यह इसका पूरा नाम है clustered regularly interspaced short palindromic repeats CRISPR. ये क्या है? यह बैक्टीरिया में पाया जाने वाला एक अनुवांशिक कोड या अनुक्रम है। अब ये कोड, अनुवांशिक कोड बैक्टीरिया में कहाँ से आता है? जब बैक्टीरिया किसी अन्य जीवाणु से संक्रमित होते हैं। ये अनुक्रम जीवाणुओं को संक्रमित करने वाले जीवाणुभोजी या बैक्टीरियोफेज द्वारा निर्मित होते हैं। जब इस, मान लीजिए कोई एक बैक्टीरिया है, इसको कोई अन्य वायरस संक्रमित करता है, तो इस वायरस के जो भी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है तो ये बैक्टीरिया में स्टोर हो जाती है, वही कहलाता है क्रिस्पर। यहाँ पे लिखा भी है कि अपने पर हमला करने वाले प्रत्येक वायरस को याद रखने के लिए क्रिस्पर अनुक्रम का उपयोग करते हैं। वायरस को याद रखने के लिए जीवाणु स्वयं के जीनोम में वायरस के डीएनए को शामिल कर लेते हैं। इससे जब आगे उसी तरीके का कोई वायरस हमला करेगा तो संरक्षण या प्रतिरक्षा करने में उसको मदद मिलेगी। क्रिस्पर से संबंधित संबद्ध प्रोटीन नाइन यह बैक्टीरियल आरएनए द्वारा निर्देशित एंडोन्यूक्लिएज है। यह सक्रिय होने पर विशेष एंजाइम निर्मित करते हैं जो क्रिस्पर के साथ विकसित हुए प्रतीत होते हैं। इसमें कुछ शब्दावली है, इसको देख लीजिए। डीएनए क्या है? यह डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। अधिकांश जीवित प्रजातियों में पाई जाने वाली एक अनुवांशिक सामग्री है। आरएनए यह राइबोन्यूक्लिक एसिड अणु एकल स्ट्रैंड वाले न्यूक्लिक एसिड होते हैं, एकल स्ट्रैंड वाले न्यूक्लिक एसिड होते हैं। यह कुछ वायरस में पाई जाने वाली अनुवांशिक सामग्री होती है। आरएन आरएनए वायरस में पाई जाने वाली अनुवांशिक सामग्री होती है। सभी वायरस में नहीं पाई जाती, कुछ वायरसों में पाई जाती है। जीन क्या है? यह डीएनए का एक, एक ही पार्ट होता है। यह आरएनए या प्रोटीन के निर्माण में मदद करता है। जीन आरएनए या प्रोटीन के निर्माण में मदद करता है। जीनोम क्या है? किसी जी, किसी सजीव के डीएनए के संपूर्ण सेट को, डीएनए के संपूर्ण सेट को जीनोम कहते हैं। इसमें सभी गुणसूत्र और जीन शामिल होते हैं। आणविक कैंची क्या है? यह डीएनए के अवांछित हिस्से को काटने हेतु प्रयोग की जाने वाली एक कैंची है और ये एक तरीके का एंजाइम होता है जो काट छांट करता है। इसे प्रतिबंधन एंजाइम भी कहते हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम भी कहते हैं, क्योंकि ये गाइडेड आरएनए द्वारा चिन्हित स्थान से अवांछित जीन को हटाने में सहयोग करते हैं। क्रिस्पर क्या है? क्रिस्पर क्या है? मान लेते हैं कि ये एक सुमन नाम की महिला है, इनका एक, इनको ये सिकल सेल डिसीज से प्रेरित है। सिकल सेल डिसीज आपको एक बार बता चुके हैं। सिकल सेल डिसीज में क्या होता है कि हीमोग्लोबिन के जो सेल्स होते हैं वो उन वो एक होते तो राउंड राउंड शेप के हैं, गोल आकार के होते हैं, लेकिन सिकल सेल डिसीज से पीड़ित इंसान में ये हंसिया के जैसे हो जाते हैं, सिकल के जैसे आकार के हो जाते हैं, जिस कारण से ये आपस में ये सेल चिपकने लग जाते हैं और ये वेन्स में ऑब्स्ट्रक्शन उत्पन्न करते हैं और इसके परिणाम स्वरूप ये हीमोग्लोबिन भी शरीर में कम होने लगता है और ये एक गंभीर रोग बन जाता है। ये अधिकतर अनुवांशिक रोग ही होता है। सिकल सेल रोग से पीड़ित एक महिला है। यह एकल डीएनए लेटर म्यूटेशन से होने वाला एक रोग होता है। सिकल सेल के बारे में बता रहा है। इनसे डीएनए लेंगे, सुमन नाम की महिला से डीएनए निकाला। अब इसमें क्या करेंगे कि वैज्ञानिकों द्वारा प्रयोगशाला में गाइड आरएनए की स्ट्रैंड को विकसित किया जाएगा। यह म्यूटेटेड डीएनए अनुक्रम से मेल खाता है और इसको जब इसका जो डीएनए निकाल लेंगे, आरएनए और डीएनए अलग अलग कर लेंगे, तो इसमें कैस नाइन जो प्रोटीन होता है या एक, एक तरीके का एंजाइम होता है, इसके द्वारा इसमें ये ये आणविक कैंची भी कहलाती है, तो इसके द्वारा आरएनए मिश्रण में प्रविष्ट कराया जाएगा। प्रचलित कैस नाइन को आणविक कैंची के द्वारा आरएनए मिश्रण में प्रविष्ट कराया जाएगा और सुमन को आरएनए प्लस कैस नाइन का एक इंजेक्शन लगाया जाएगा। अब इसके द्वारा जो डीएनए अंदर गया और आरएनए अंदर गया, जो कि गाइडेड आरएनए है, इसमें मॉडिफिकेशन किया गया कि इसको काम क्या करना है अंदर जाके। यह सिकल सेल रोग को उत्पन्न करने वाले म्यूटेटेड डीएनए की पहचान करेगा और प्रभावित अनुक्रम को काट कर अलग कर देगा, क्योंकि कैस नाइन एक तरीके का एंजाइम ही है और यह काट छाट का ही काम करता है। अब काटे गए सीक्वेंस पर वैज्ञानिकों द्वारा एक स्वस्थ डीएनए अनुक्रम को जोड़ दिया जाएगा। इसके द्वारा फिर से एक इंजेक्शन दिया जाएगा जिसमें स्वस्थ डीएनए अनुक्रम होगा और यह जाके अपने आप जुड़ जाएगा। और ये उपयुक्त प्रक्रिया के सुचारू रूप से संपन्न हो जाने पर सुमन को सिकल सेल रोग का सामना नहीं करना पड़ेगा। जिस पर तकनीकी ये इसका कार्य तो हम देख ही चुके हैं। और इस संदर्भ में इसके लाभ क्या है कि यह सिकल सेल एनीमिया के इलाज के अध्ययन में राष्ट्रीय कृषि खाद्य जैव प्रौद्योगिकी के शोधकर्ताओं ने केले के जीनोम को इसकी पोषण गुणवत्ता और रोगजनक प्रतिरोध आदि में सुधार के लिए संपादित किया है। अगला टॉपिक है chimeric antigen receptor cell C A R T, chimeric antigen receptor cell T cell therapy. ये chimeric antigen receptor T cell news में क्यों है? क्योंकि भारत में पहली बार इस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है और यह विकसित की गई है आईआईटी बॉम्बे और टाटा मेमोरियल सेंटर के द्वारा। ये एंटीजन है क्या? एंटीजन कोई भी ऐसा, जैसे बैक्टीरिया या वायरस या कोई भी परागकण ऐसा जो कि प्रतिरक्षा प्रणाली को एंटीबॉडी बनाने के लिए, मतलब ये जो जो भी वायरस आ रहा है उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाने के लिए प्रेरित करता है, वही कहलाता है एंटीजन।
इससे संबंधित कुछ चीज़ें देख लेते हैं कि ये chimeric antigen T cell therapy होती क्या है। टी सेल की प्राप्ति के लिए रोगी के शरीर से पहले ब्लड निकाला जाएगा, उससे टी सेल्स अलग किया जाएगा। अब टी सेल में प्रयोगशाला में chimeric antigen receptor T cell का निर्माण किया जाएगा। अब इसमें जो भी वांछित चेंजेस करने होंगे प्रयोगशाला में चेंज करेंगे। अब इसमें काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर के लिए जीन प्रवेश करवाया जाएगा इसी सेल में, टी सेल में काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर के लिए जीन प्रवेश कराया जाएगा, जिससे ये कोशिका बन के तैयार होगी। क्या नाम होगा इसका? Chimeric antigen receptor T cell. अब प्रयोगशाला में इसी तरह की कई लाखों कोशिकाओं का निर्माण किया जाएगा और इन कोशिकाओं को मानव शरीर में एक जो भी प्रभावित रोगी है उसके शरीर में प्रवेश कराया जाएगा। अब ये जाके जैसे उदाहरण लेते हैं, कैंसर के लिए हम यूज कर रहे हैं, तो कैंसर कोशिकाओं को ये चारों तरफ से घेर के जो भी chimeric antigen receptor T cells हैं चारों ओर से घेर के इनको समाप्त कर देंगे। ये यही टी सेल थेरेपी कहलाती है। Chimeric antigen receptor T cell के उपचार के बारे में देख लेते हैं। यह टी कोशिका नामक प्रतिरक्षी कोशिकाओं को कैंसर से लड़ने के लिए प्रयोगशाला में संपादित करने का एक तरीका होता है। टी सेल क्या है? टी सेल डब्ल्यूबीसी है, वाइट ब्लड सेल होता है, जो बाहरी रोगजनकों पर हमला करता है। डब्ल्यूबीसी दो प्रकार के होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट और एग्रेन्युलोसाइट। डब्ल्यूबीसी दो प्रकार के होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट और एग्रेन्युलोसाइट। ग्रेन्युलोसाइट में तीन प्रकार होते हैं, एक होता है न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसिफो बेसोफिल। न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल। अब न्यूट्रोफिल में लिखा है जैसे ये फैगोसाइटोसिस में मदद करता है। फैगोसाइटोसिस क्या होता है कि जब कोई भी सेल, जैसे ये है बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया है मान लीजिए, और ये है डब्ल्यूबीसी, तो ये इनको न्यूट्रोफिल है, ये बैक्टीरिया और वायरस को घेर के समाप्त कर देता है, अपने अंदर ऐसे घेर लेता है इन वायरस बैक्टीरिया को और इनको बाकी सेल्स से अलग कर देता है। तो ये जब डेवलप, ये और ज़्यादा विकसित जब नहीं हो पाते हैं, अपने को प्रतिरूप में अपनी प्रति, प्रतिलिपि और नहीं बना पाते हैं, तो ये अपने आप ही सेल्स नष्ट हो जाते हैं। ये काम करता है न्यूट्रोफिल। और आप जब भी ब्लड टेस्ट करवाते होंगे, सी डब्ल्यू इसमें जो सी बी सी का टेस्ट होता है, इसमें न्यूट्रोफिल वगैरह आता है, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, ये सारी चीज़ें आती हैं। वो डब्ल्यू सी के ही, डब्ल्यू बी सी के ही पार्ट होते हैं। और न्यूट्रोफिल का बढ़ा हुआ, बढ़ा होना क्या बताता है, जैसे अगर न्यूट्रोफिल की वैल्यू खूब ज़्यादा बढ़ी हुई है तो ये इंगित करता है कि कोई ना कोई बैक्टीरिया या वायरस हैं। जब बैक्टीरिया वायरस शरीर में प्रवेश ऐसे कर गए तो न्यूट्रोफिल ज़्यादा डेवलप होने, ज़्यादा शरीर के रक्त में पाए जाने लगते हैं। इससे डॉक्टर लोग अंदाज़ लगाते हैं कि शरीर में कोई वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। दूसरा है इओसिनोफिल, यह परजीवी संक्रमण का सामना करता है। बेसोफिल इन्फ्लेमेटरी और एलर्जिक प्रतिक्रिया उत्पन्न करता है। जब भी कोई बैक्टीरिया या वायरस आता है आपके शरीर में, तो जो भी इन्फ्लामेटरी या एलर्जिक प्रतिक्रिया होती है, इन्फ्लामेटरी जैसे ये बुखार आ जाना, एलर्जिक ईचिंग वगैरह होने लगना, तो कोई भी जो भी बाहरी वायरस वगैरह आता है, वायरस या बैक्टीरिया, तो बेसोफिल जानकारी देने के लिए कि शरीर में बाहरी तत्व प्रवेश कर गए हैं, उसके लिए शरीर को इन्फ्लामेटरी कर देता है या कि फिर उसको में एलर्जी उत्पन्न कर देता है। तो उसे जब भी आप सीबीसी का टेस्ट करवाएंगे तो बेसोफिल की मात्रा बढ़ी हुई आएगी। अब एग्रो एग्रेन्यूलोसाइट्स क्या हैं, इसमें ये दो प्रकार के होंगे, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। लिम्फोसाइट आगे तीन प्रकार के होंगे, बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर कोशिका। तो जो हम टी सेल पढ़ रहे हैं, टी सेल पढ़ रहे हैं तो ये एक प्रकार का लिम्फोसाइट ही है, टी लिम्फोसाइट। ये लिम्फोसाइट क्या है, यह रोग प्रतिरोधक प्रतिक्रिया विकसित करने का काम करता है। लिम्फोसाइट और मोनोसाइट में मेन अंतर क्या है कि मोनोसाइट बैक्टीरिया, वायरस या कवक का सामना डायरेक्ट सामना करता है। मोनोसाइट बैक्टीरिया वायरस का डायरेक्ट सामना करता है, लेकिन लिम्फोसाइट डायरेक्ट सामना ना करके वह रोग प्रतिरोधक प्रतिक्रिया विकसित करता है। उस प्रतिक्रिया उस प्रक्रिया के उस प्रक्रिया के दौरान वह बी लिम्फोसाइट सेल बनाता है, टी लिम्फोसाइट बनाता है और नेचुरल किलर कोशिका बनाता है। फिर बी लिम्फोसाइट कुछ सेल्स को नष्ट करेगा, वायरस या बैक्टीरिया को टी लिम्फोसाइट नष्ट करेगा और नेचुरल किलर कोशिकाएं नष्ट करेंगी। टी लिम्फ टी लिम्फोसाइट को ही टी सेल कहते हैं। टी कोशिकाओं को रोगी के रक्त से लिया जाता है, उन्हें मानव निर्मित रिसेप्टर बनाने के लिए प्रयोगशाला में जीन जोड़कर बदला जाता है। इसके बाद सीआरटी को टी कोशिकाओं के साथ जोड़ा जाता है। काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर को टी कोशिकाओं के साथ जोड़ा जाता है। इसमें टी कोशिकाओं को विभिन्न कैंसर सेल एंटीजन की बेहतर पहचान करने में मदद मिलती है और इन परिवर्तित टी कोशिकाओं को ही chimeric antigen T T cells कहते हैं। टी सेल उपचार के लाभ क्या हैं? मौजूदा प्रणाली में रोगी को कैंसर के कुछ प्रकारों का इलाज करने में सक्षम बनाता है और इसका लाभ ये है कि इसको सिर्फ एक बार शरीर में प्रवेश कराया जाता है, बार बार जैसे दवाई वगैरह बार बार खानी पड़ती है तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे कीमोथेरेपी बार बार देनी पड़ती है, कई बार देनी पड़ती है, तो ये उसके उलट टी सेल जो chimeric antigen receptor T cell therapy जो है उसको केवल एक बार की जाती है और कैंसर के उपचार में कम समय लगता है और रोगी अधिक तेज़ी से ठीक हो सकता है। अब इसमें टी और बी सेल्स हैं, इनको देख लेते हैं कि ये प्रतिरक्षा प्रणाली कोशिकाएं हैं जो कि जन्मजात और उपार्जित होती हैं। जन्मजात प्रतिरक्षा कोशिकाएं क्या होती हैं? ये शरीर की पहली रक्षा पंक्ति होती हैं जो संक्रमण से लड़ने के लिए त्वरित प्रतिक्रिया करती हैं। उपार्जित प्रतिरक्षा प्रणाली, इसे अनुकूलित प्रतिरक्षा प्रणाली भी कहते हैं, यानी कि समय के साथ जो भी वायरस बैक्टीरिया शरीर में आते गए उनको अडाप्ट कर लिया शरीर ने, तो उसे कहेंगे उपार्जित प्रतिरक्षा प्रणाली। कोई सजीव या संक्रमण जब रक्षा प्रणाली की पहली पंक्ति से बच निकलता है तब यह टी और बी सेल्स का उपयोग करती हैं।
टी और बी सेल्स समय के साथ अनुभवों से विकसित होती हैं और इन्हें विकसित होने में अधिक समय लगता है, लेकिन ये जन्मजात कोशिकाओं की तुलना में अधिक समय तक जीवित रहती हैं। टी और बी सेल्स जो जन्मजात हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली होती है उनकी तुलना में ये टी और बी सेल्स ज़्यादा समय तक काम करती हैं। बी और टी कोशिकाओं को लिम्फोसाइट भी कहते हैं, तो पहले भी हम लोग देख चुके हैं। ये डब्ल्यू बी सी है, ये सब डायग्राम में हम लोग देख चुके हैं। बी सेल्स जो हैं वो वाई आकार के प्रोटीन होते हैं जो प्रत्येक रोगजनक के लिए विशिष्ट होते हैं। टी कोशिकाएं बाहरी संक्रमणों और सजीवों के विरुद्ध प्रत्यक्ष रूप से लड़ती हैं। ये साइट साइटोकिन्स का भी उत्पादन करती हैं और जो कि साइटोकिन्स प्रतिरक्षा प्रणाली के अन्य हिस्सों को सक्रिय करने में मदद करते हैं। टी सेल वायरस द्वारा संक्रमित या कैंसरकारी बन चुकी शरीर की अपनी कोशिकाओं को नष्ट कर देता है। टी सेल वायरस द्वारा संक्रमित कोशिकाओं को या कैंसरकारी बन चुकी शरीर की अपनी कोशिकाओं को ही नष्ट कर देता है। अगला टॉपिक है जीनोम सीक्वेंसिंग। जीनोम सीक्वेंसिंग क्या है? सबसे पहले तो इसमें देख लेते हैं कि जीनोम सीक्वेंसिंग किसका करेंगे। डीएनए का ही सीक्वेंस, डीएनए में ही जीन वगैरह सारी चीज़ें होती हैं। तो पहले देख लेते हैं कि डीएनए है क्या। डीएनए चार बेस से बना होता है, क्षार से, चार क्षार होते हैं उनसे मिलके बना होता है। Adenine cytosine, adenine cytosine, guanine और थायमीन। इन चारों का क्रम किसी सजीव के डीएनए को का निर्माण करता है। मतलब एडानिन, साइटोसिन, थायमीन, गुआनिन, इन चार, ये चार किस क्रम में सेट हैं वह किसी सजीव के डीएनए का निर्माण करेगा। किसी सजीव के डीएनए के संपूर्ण सेट को ही जीनोम कहते हैं। ये पूरा सेट जब आप विकसित हो जाता है तो इसे ही हम कहेंगे जीनोम। और जीनोम में सभी गुणसूत्र शामिल होते हैं और गुणसूत्र में डीएनए और जीन शामिल होते हैं। ज्ञातव्य है कि डीएनए के विशिष्ट खंड होते हैं। मानव मानव जीनोम में लगभग तीन अरब क्षार युग्म होते हैं। एक जीनोम में, मानव जीनोम में लगभग तीन अरब तीन अरब बेस पेयर्स होते हैं। जीनोम अनुक्रमण से क्या लाभ होगा कि यह बायोलॉजी का समझ बेहतर करेगी, दुर्लभ बीमारियों के इलाज में सहायक होगी और जेनेटिक म्यूटेशंस की पहचान करने में भी मदद करने वाली है। पहले भी जीनोम जीन जीनोम सीक्वेंसिंग का प्रयास किया गया था, लेकिन सफल नहीं हुआ था क्योंकि उस समय पर ऐसी प्रौद्योगिकी उपलब्ध नहीं थी जो उसमें से आठ पर, जो कि आठ परसेंट जीनोम को पढ़ ले, मतलब वो आठ परसेंट जीनोम को पढ़ने में सक्षम नहीं थी उस समय की प्रौद्योगिकी, इसलिए पूरे पूरे जीनोम का संग्रहण नहीं हो पाया था, सीक्वेंसिंग नहीं हो पाई थी।
जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए कई पहले की गई हैं, जिसमें से इंडिजन कार्यक्रम है। इंडिजन कार्यक्रम क्या है कि नृजातीय समूहों का प्रतिनिधित्व करने वाले हजार भारतीयों के व्यक्तियों का संपूर्ण जीनोम सीक्वेंसिंग करना। यह वैज्ञानिक और अनुसंधान परिषद सी एस I R द्वारा वित्त पोषित था। नृजातीय समूह के हजार भारतीयों का, ये याद रखिएगा, इंडिजन कार्यक्रम के तहत नृजातीय समूह के हजार भारतीयों का जीनोम का अनुक्रमण करना था। और दूसरा प्रोजेक्ट था जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट। इसके तहत क्या था कि देश भर के दस हजार नागरिकों से अनुवांशिक नमूना एकत्र करना। इंडिजन कार्यक्रम में नृजातीय समूह जो हैं उनसे हजार, उनके मतलब जो प्रतिनिधित्व करते हैं नृजातीय समूह का, उन ऐसे हजार लोगों का डीएनए लेना था। और जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट में देश भर से ऐसे रैंडमली दस हज़ार नागरिकों का डीएनए लेना था। और इंडिजन कार्यक्रम सीएसआईआर द्वारा वित्त पोषित है और जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वित्त पोषित है। मानव जीनोम परियोजना, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट भी इसके जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए शुरू किया गया। यह संपूर्ण जीनोम के डीएनए सीक्वेंस को निर्धारित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान प्रयास है। नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे में शुरू हुआ, दो हज़ार तीन में पूरा हो गया था जीनोम सीक्वेंसिंग। अब जीनोम सर्विलांस, जीनोम सर्विलांस इसमें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कुछ समझ में आया नहीं, थोड़ा बहुत देख लेते हैं। जीनोमिक्स जीवों के संपूर्ण जीनोम में उसे बड़ी मात्रा में उत्पन्न संबंधित जानकारियों का अध्ययन है। जीनोमिक्स जीवों के संपूर्ण जीनोम और उससे बड़ी मात्रा में उत्पन्न संबंधित जानकारियों का अध्ययन है। दूसरी ओर जेनेटिक्स अनुवांशिकी के अध्ययन से भी संबंधित है। इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। सुर्खी देख लेते हैं कि डब्ल्यू एच ओ की साइंस काउंसिल ने वैश्विक स्वास्थ्य के लिए जीनोमिक्स तक पहुंच में तेजी लाने के लिए केंद्र के पर केंद्रित अपनी पहली रिपोर्ट जारी की है और इसमें ये तर्क दिया गया, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है नहीं। क्लोनिंग ये इंपॉर्टेंट हो जाता है टॉपिक। पहली बार वन्य आर्कटिक भेड़िए का क्लोन सफलतापूर्वक तैयार किया गया है चीन के द्वारा। चीन ने पहली बार वन्य आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन तैयार कर लिया गया है। पशुओं की क्लोनिंग में क्या किया जाता है कि जिसका क्लोन बनाना है, जैसे जो भी स्रोत है तो उसका डीएनए लेंगे, उसके डीएनए को काट छांट के अलग करेंगे और होस्ट का डीएनए लेंगे, उसको भी काट के अलग करेंगे। अब इन दोनों के जो भी हमको गुण धर्म वाले डीएनए चाहिए या कि जीन चाहिए, उनको हम एक साथ जोड़ देंगे, प्रवेशित करा देंगे और इससे प्लाज्मिड बनेगा। प्लाज्मिड से आगे वो जीव तैयार हो जाएगा। क्लोन मूल सजीव के समान ही अनुवांशिक विशेषताएं होती हैं। क्लोनिंग में मूल सजीव के समान ही अनुवांशिक विशेषताएं होती हैं। यह मूल जीव का ही कॉपी होता है, लेकिन जैविक इकाई अनुवांशिक रूप से पूर्णतः समरूप इकाई बनाने की प्रक्रिया को ही क्लोनिंग कहा जाता है। इन जैविक इकाइयों में जीन, कोशिका, ऊतक, यहाँ तक कि एक संपूर्ण जीव भी शामिल हो सकता है। मतलब कि किसी जीन की क्लोनिंग कर सकते हैं, कोशिका की कर सकते हैं, ऊतक या किसी एक संपूर्ण जीव की भी क्लोनिंग कर सकते हैं।
समान अनुवांशिक सामग्री होने के बावजूद क्लोन हमेशा मूल सजीव जैसे नहीं दिखते हैं, क्योंकि शारीरिक विशेषता के निर्धारण में पर्यावरण की भी भूमिका होती है। स्तनधारियों सहित मनुष्यों में एक जैसे दिखने वाले समरूप प्राकृतिक प्राकृतिक क्लोन के ही उदाहरण, जैसे मनुष्यों में ट्विंस दिखते हैं, वैसे स्तनधारियों के भी ट्विंस बनते हैं क्लोनिंग के द्वारा। जब एक जब एक निषेचित अंडा दो या दो से अधिक भ्रूण में विभाजित हो जाता है, तब ये फलस्वरूप जुड़वा पैदा होते हैं। ऐसे भ्रूणों की अनुवांशिक सामग्री लगभग समान ही होती है। कृत्रिम क्लोनिंग के तीन अलग अलग प्रकार होते हैं। पहला होता है कि डीएनए या जीन क्लोजिंग, क्लोनिंग। इसके तहत अपेक्षित डीएनए अंश को जीवाणु प्लाज्मिड जीवाणु प्लाज्मिड जैसे अपनी प्रकृति बनाने वाले आनुवंशिक तत्व में स्थानांतरित कर दिया जाता है। अपेक्षित डीएनए अंश को जीवाणु प्लाज्मिड जैसे अपनी प्रतिकृति बनाने वाले अनुवांशिक तत्वों में स्थानांतरित कर दिया जाता है। मतलब जो भी डीएनए हमको चाहिए उसको जीवाणु प्लाज्मिड बनाने वाले अपनी प्रति जो अपनी प्रतिकृति बनाती रहती है उसमें स्थानांतरित कर दिया जाता है जीन डीएनए क्लोजिंग में, तो उसका डीएनए बनता रहता है। प्रजनन क्लोनिंग क्या होता है? इसमें सोमैटिक कोशिका से लिए गए न्यूक्लियस को न्यूक्लियस रहित अंडक में स्थानांतरित किया जाता है। जो एग सेल होता है उसमें इस, इस मतलब स्थानांतरित किया जाता है। अब ये सोमैटिक सेल्स क्या होते हैं? सोमैटिक सेल वे होते हैं ये एग सेल, एग सेल और स्पर्म सेल, स्पर्म सेल, इन दोनों को छोड़कर सोमैटिक सेल में ये दोनों सेल नहीं होते, बाकी शरीर की सभी कोशिकाओं को सोमैटिक कोशिकाएं कहते हैं। सोमैटिक कोशिकाएं एग सेल और स्पर्म स्पर्म सेल को छोड़कर ये शरीर की सभी कोशिकाओं को सोमैटिक सेल कहते हैं। कोशिका या ऊतक कोई भी सोमैटिक सेल में शामिल हो सकते हैं। इससे लिए गए न्यूक्लियस से न्यूक्लियस रहित एग सेल में स्थानांतरित कर दिया जाता है। मतलब इसको कैसे स्थानांतरित कर दिया जाता है कि सोमैटिक सेल में तो सोमैटिक सेल से जो भी न्यूक्लियस लेंगे, ये मान लीजिए सोमैटिक सेल है, इसमें न्यूक्लियस है, तो इसका न्यूक्लियस निकालेंगे और ये एग सेल है और एग सेल का न्यूक्लियस निकालेंगे, एग सेल का न्यूक्लियस बाहर निकाल देंगे, तो सोमैटिक सेल का न्यूक्लियस एग सेल में प्रवेशित करा देंगे। तो इसे ही हम कहते हैं प्रजनन क्लोनिंग। इसके पश्चात एक कृत्रिम परिवेश के जरिए इसे अंडक को विभाजित होने के लिए उत्प्रेरित किया जाता है, जिसके बाद न्यूक्लियस दाता के समान जीनोम वाला एक भ्रूण बनता है। ये किसके जैसा बनेगा? किसके जैसा? न्यूक्लियस दाता, जिसने न्यूक्लियस दिया है, जो भी सेल, जिस सेल ने न्यूक्लियस दिया है उसके जैसा ये भ्रूण बनेगा। इस प्रक्रिया को सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफ़र भी कहा जाता है। डॉली नामक भेड़ के बनने के लिए इसी प्रक्रिया का उपयोग किया गया था। यह क्लोन किया जाने वाला पहला स्तनपायी था। डॉली क्लोन किया जाने वाला पहला स्तनपायी जीव था। चिकित्सीय क्लोनिंग क्या होती है? यह भ्रूण के सृजन तक प्रजनन क्लोनिंग के समान ही होती है, यानी कि सोमैटिक सेल से सोमैटिक सेल से इसका न्यूक्लियस निकाल के एग सेल और एग सेल का न्यूक्लियस निकाल लेते हैं तो सोमैटिक सेल का न्यूक्लियस एग सेल में प्रवेशित करा देते हैं। तो यहाँ तक तो ये प्रक्रिया सेम रहती है। इसके आगे जो भ्रूण बनता है उसकी वृद्धि प्रयोगशाला में होती है, लेकिन प्रजनन प्रजनन क्लोनिंग में क्या होता है कि इसकी जो वृद्धि होती है वो सजीव के अंदर ही होती है। इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट है नहीं। इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर को कहाँ स्थापित किया गया है? हरियाणा के फरीदाबाद में इसको स्थापित किया गया है। और इसका किसके द्वारा करवाया गया है, इसके मतलब संस्था कौन है इसके पीछे? जैव प्रौद्योगिकी विभाग इसके पीछे की संस्था है। और इसके तहत जो डिजिटलीकृत डेटा होगा वह चार पेटाबाइट क्षमता वाले सुपर कंप्यूटर ब्रह्म में संग्रहित किया जाएगा। इंडियन बायोलॉजिकल डेटा को सुपर कंप्यूटर ब्रह्म में ही संग्रहित संग्रहित किया जाएगा। वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस कोई ऐसा टर्मिनोलॉजी है नहीं। इसमें यह है कि महाराष्ट्र मंत्रिमंडल ने जीन बैंक प्रोजेक्ट को स्वीकृति प्रदान कर दी है। जीन बैंक क्या है? यह एक प्रकार का जैव भंडार होता है जिसका उद्देश्य पादपों पादपों तथा जानवरों को संरक्षित करना है। पादपों कैसे संरक्षित करेंगे? उनके बीज, पौधे को एकत्र करना और ऊतक संवर्धन के द्वारा पादपों को संरक्षित करेंगे। और जानवरों को कैसे करेंगे? उनके स्पर्म सेल और एग सेल को एकत्र करेंगे। राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी कई ऐसी कई इकाइयाँ स्थापित की गई हैं, जैसे राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो पूना, राष्ट्रीय पशु अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो करनाल और चांगला लद्दाख में इंडियन सीड वाल्ट। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां हैं जैविक अनुसंधान विनियामक अनुमोदन पोर्टल बायोरैप। यह जै प्रौद्योगिकी विभाग ने एक ही पोर्टल पर जैविक अनुसंधान एवं सतत सतत विकास, जैविक अनुसंधान एवं विकास गतिविधियों के विनियामक अनुमोदन की मांगों को पूरा करने के लिए बायोरैप पोर्टल विकसित किया है। ये बायोरैप इस ये क्या काम करेगा? इस पोर्टल के माध्यम से उत्पन्न बायोरैप आईडी कई विनियामक एजेंसियों के पोर्टलों से जुड़ी हुई है। ये कुल मिला के कि ये विनियामक एजेंसियों के लिए यूज होगा बायोरैप ज़्यादातर। आणविक मोटर, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि इसको वैज्ञानिकों ने अभी बनाया है। मॉलिक्यूलर मोटर ये डीएनए ओरिगामी विधि का उपयोग करके बनाई गई है। जो मोटर बनाया गया है मॉलिक्यूलर मोटर, यह डीएनए ओरिगामी विधि का उपयोग करके आणविक पैमाने पर मोटर का निर्माण किया गया है।
ओरिगामी विधि में नैनो स्तर पर 2D और 3D ऑब्जेक्ट बनाने के लिए डीएनए को मोड़ा जाता है। आणविक मोटर्स प्रोटीन का एक वर्ग है। यह रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक कार्य में परिवर्तित करके अंतरकोशीय गति को संचालित करता है। हमारे शरीर में आणविक मोटर की भूमिका के कुछ उदाहरण जैसे क्या हैं? पेशी संकुचन, समसूत्रण, कोशिका विभाजन आदि ये आणविक मोटर की भूमिका निभाते हैं। पहला टॉपिक हमारा खत्म हुआ। अब हम आ जाते हैं दूसरे टॉपिक पर, उससे रिलेटेड कुछ पहले क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ये सेकंड टॉपिक है। पहला क्वेश्चन है national data and analytics programme, national data and analytics programme किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? नीति आयोग द्वारा, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा। पॉज करके अपना राइट आंसर दीजिए। नेशनल एनालिटिक्स प्रोग्राम नीति आयोग द्वारा लॉन्च किया गया है। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे Yotta D one, Yotta D one Y O double T A, Yotta D one का संबंध किससे है? भारतीय तटरक्षक बल द्वारा प्रयुक्त उन्नत किस्म की निगरानी बोट है ये। भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर है। उत्तर पूर्वी भारत चीन सीमा पर तैनात हल्का युद्धक हेलीकॉप्टर है। यह मंगल ग्रह का खोजा गया एक नया चंद्रमा है। योट्टा डी वन का संबंध किससे है? पॉज करके इसका राइट आंसर दे। इसका राइट आंसर है योट्टा डी वन भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर है। Question number three, PM Vani, PM Vani योजना से संबंधित कथनों पर ध्यान देना है। पहला, इसकी शुरुआत दूरसंचार विभाग द्वारा की गई है। दूसरा, इसके माध्यम से प्रत्येक माह प्रधानमंत्री द्वारा जनता को आधिकारिक रूप से संबोधित किया जाता है। इनमें से कौन सा राइट विकल्प है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों सही हैं, या इनमें से कोई भी सही नहीं है? पॉज करके आप अपना राइट आंसर दें। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, केवल एक सही है। इसकी शुरुआत तो दूरसंचार विभाग द्वारा की गई है, ये राइट है, लेकिन ये गलत है। क्यों? क्योंकि पीएम वाणी का जो योजना जो लाई गई है, इसका मुख्य उद्देश्य है वाईफाई उपलब्ध करवाना, वाईफाई उपलब्ध करवाना। पीएम वाणी का उद्देश्य है वाईफाई नेटवर्क उपलब्ध करवाना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही युग्मों का चुनाव करना है। एक तरफ दिए गए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्राम और दूसरी तरफ दिए गए संबंधित कंपनी या देश, मतलब किस देश के द्वारा या कंपनी के द्वारा इनको विकसित किया गया है। अर्नी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चीन के द्वारा विकसित किया गया है, लेक्सी भारत द्वारा, बार्ड गूगल द्वारा, चैट जीपीटी ओपन एआई द्वारा। इनमें से कौन से विकल्प सही सुमेलित हैं? केवल एक सही सुमेलित है, केवल दो सही सुमेलित हैं, केवल तीन सही सुमेलित हैं, या उपरोक्त सभी सही सुमेलित हैं? Ernie China, Lexi Bharat, Bard Google और चैट जीपीटी ओपन एआई, इनमें से कितने युग्म सही सुमेलित हैं?
पॉज करके इसका राइट आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी सही सुमेलित हैं। अर्नी लेक्सी, अर्नी चाइना का है, लेक्सी भारत का है, बार्ड गूगल का है, चैट जीपीटी ओपन एआई है जो कि माइक्रोसॉफ्ट की एक सब्सिडरी कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट की एक सब्सिडी कंपनी है ओपन एआई। आइए चलते हैं, हम देखते हैं अपने टॉपिक में क्या-क्या डिस्कस करना है। पहला टॉपिक इसमें भूस्थानिक प्रौद्योगिकी के बारे में दिया गया है। एग्जाम में इससे लाने लायक बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं डेटा। इसका उपयोग कहाँ करते हैं हम लोग? Desktop, laptop, web cloud, mobile वगैरह में करते हैं। नौवहन, इंडोर पोजिशनिंग सर्वेक्षण में भी करते हैं, भू पर्यवेक्षण में भी करते हैं, सुदूर उपग्रह संवेदन द्वारा, हवाई मानचित्रण या ड्रोन के द्वारा। स्कैनिंग भी इसके द्वारा करते हैं, जैसे लीडार टेक्नोलॉजी, लेजर, लेजर स्कैनिंग या राडार के द्वारा। राष्ट्रीय भूस्थानिक नीति अभी 2022 अधिसूचित की गई है। राष्ट्रीय भूस्थानिक नीति 2022 को अधिसूचित किया गया है, इसीलिए ये न्यूज में है। इसका लक्ष्य क्या है? डेटा का बेहतर उपयोग करना, वैश्विक नेतृत्वकर्ता के रूप में भारत को प्रदर्शित करना और एकीकृत नीति। इस नीति का उद्देश्य मजबूत राष्ट्रीय फ्रेमवर्क का निर्माण करना है और निजी क्षेत्र की भागीदारी को भी प्रोत्साहित करना है। नेशनल जियो स्पेटियल पॉलिसी 2022 का ये लक्ष्य है। इसमें भूस्थानिक डेटा और संरचना में इसमें संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी प्रभाग 14 global fundamental geo specialist data themes को मान्यता देता है। इसमें बहुत ज़्यादा एग्जाम लाइक है नहीं, इसको स्किप करते हैं, अगला दे, देखते हैं। National data governance framework policy, data governance framework policy एक लाई गई है, इसके बारे में देख लेते हैं। यह India data accessibility and use policy 2022 प्रारूप का संशोधित संस्करण है। इसका लक्ष्य क्या है कि वर्तमान और दशक की उभरती प्रौद्योगिकी आवश्यकताओं के अनुरूप डेटा तक पहुंच, गुणवत्ता और उपयोग को बढ़ाना, और इसका उद्देश्य डिजिटल अभिशासन में तेजी लाना, सरकार के सभी स्तरों में मानकीकृत डेटा प्रबंधन और सुरक्षा मानक सुनिश्चित करना आदि। इसमें गैर व्यक्तिगत डेटा, नॉन पर्सनल डेटा के बारे में बात बताई गई है। नॉन पर्सनल डेटा क्या होता है? किसी भी ऐसे समूह के रूप में संदर्भित किया जाता है जिसमें व्यक्तिगत रूप से पहचान योग्य योजन योग्य सूचना शामिल नहीं होती है। जैसे आपकी एक सूचना है कि आप समोसा खाते हैं, तो इससे आपकी पहचान उजागर नहीं होगी, ये क्या कहलाएगा? नॉन पर्सनल डेटा। लेकिन अगर आप अपना नाम, मोबाइल नंबर बता देते हैं तो ये आपका पर्सनल डेटा हो जाएगा, इससे आपकी पहचान उजागर हो सकती है।
गैर व्यक्तिगत डेटा तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है public non personal data, community non personal data और प्राइवेट नॉन पर्सनल डेटा। पर पब्लिक नॉन पर्सनल डेटा क्या होता है कि यह सरकार द्वारा एकत्र या उत्पन्न किया जाता है। जैसे और जैसे किस कार्य के लिए उत्पन्न किया जाता है, जैसे भूमि अभिलेख के लिए, वाहन पंजीकरण के दौरान गोपनीय डेटा को सार्वजनिक गैर व्यक्तिगत डेटा माना जाता है। सामुदायिक गैर व्यक्तिगत डेटा क्या होता है? यह स्वाभाविक रूप से व्यक्तियों के समुदाय से प्राप्त अपरिष्कृत या तथ्यात्मक डेटा होता है। यह समूह से प्राप्त किया जाता है, समुदाय से प्राप्त किया जाता है, जैसे नगर निगमों या सार्वजनिक विद्युत उपयोगिताओं द्वारा एकत्र किए गए डेटा। निजी या गैर व्यक्तिगत डेटा यह निजी संस्थाओं द्वारा एकत्र किया जाता है, निजी संस्थाओं द्वारा एकत्र किया गया गैर व्यक्तिगत डेटा होता है। इसकी आवश्यकता क्यों है? डेटा आधारित गवर्नेंस को प्रोत्साहित करने के लिए, गोपनीयता मानकों को सृजन मदद करने के लिए, डिजिटल अर्थव्यवस्था बढ़ाने के लिए और सरकारी डेटा संग्रह एवं प्रबंधन प्रक्रियाओं में परिवर्तन या आधुनिकीकरण करने के लिए। भारतीय डेटा सेट प्लेटफॉर्म ये इस, इसी इसी प्रोग्राम के एक घटक हैं भारतीय डेटा सेट प्लेटफॉर्म। यह वन स्टॉप प्लेटफॉर्म है जहां सरकारी संस्थाओं द्वारा एकत्र भारतीय नागरिकों या भारत में रह रहे लोगों में लोगों से एकत्र किए गए अनामीकृत या गैर अनामीकृत या अनामित गैर व्यक्तिगत डेटा को संग्रहित किया जाएगा। भारतीय डेटा सेट प्लेटफॉर्म में भारत में रहने वाले, चाहे वो भारत का नागरिक हो या नागरिक ना हो, कोई भी व्यक्ति भारत में जो रह रहा है उसका गैर गैर व्यक्तिगत डेटा संग्रहित किया जाएगा भारतीय डेटा सेट प्लेटफॉर्म में। यह प्लेटफॉर्म अनुरोधों को संसाधित कर भारतीय शोधकर्ताओं और स्टार्टअप्स को डेटा को डेटा सेट तक पहुंच प्रदान करेगा। शोधकर्ताओं और स्टार्टअप्स को ये डेटा प्रदान करेगा भारतीय डेटा सेट प्लेटफॉर्म, क्योंकि ये गैर व्यक्तिगत डेटा होगा। और यह निजी कंपनियों पर लागू नहीं होता। निजी कंपनियों को ज़रूरी नहीं है कि इस प्लेटफॉर्म पे अपनी जानकारी, अपने जो डेटा कलेक्ट किए हैं उसको इसको दर्शाएं ही, लेकिन वो स्वेच्छा से अपने डेटा सेट का डेटा रिपोजिटरी में संग्रहण कर सकते हैं। ऐसे डेटा का मुद्रीकरण हेतु कोई प्रावधान नहीं किया गया है। ये जो शोधकर्ताओं और स्टार्टअप्स को जो भी डेटा प्रदान किया जाएगा भारतीय डेटा सेट सेट प्लेटफॉर्म द्वारा, इसको मोनेटाइज नहीं किया जाएगा, मतलब इसका चार्ज वगैरह नहीं लिया जाएगा कि डे, एक डेटा के बदले दस रुपये ऐसा कुछ चार्ज नहीं, ये इसका मुद्रीकरण हेतु कोई प्रावधान नहीं किया गया है। इसके संबंधित अन्य कोई सुर्खियां हैं। नीति आयोग ने मुक्त सार्वजनिक उप, उपयोग के लिए national data and analytics platform NDAP, national data and analytics platform launch किया है। किसने? नीति आयोग ने लॉन्च किया है। इसको याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
नीति आयोग द्वारा लॉन्च किया गया एनडीएपी उपयोग उपयोगकर्ता के अनुकूल वेब प्लेटफॉर्म है। यह सभी उपयोगकर्ताओं के लिए सुलभ है। कार्य, इसका कार्य क्या है? यह प्लेटफॉर्म अलग अलग सरकारी एजेंसियों के मूलभूत डेटा सेट उपलब्ध करवाए गए हैं। यह डेटा को सुसंगत तरीके से प्रस्तुत करता है। यह एनालिटिक्स और विजुअलाइजेशन के लिए टूल भी प्रदान करता है। Data empowerment protection architecture DEPA, यह बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट ने भारत के डेटा एम्पावरमेंट प्रोटेक्शन आर्किटेक्चर का समर्थन किया है। दीपा बेहतर डेटा गवर्नेंस दृष्टिकोण के लिए एक संयुक्त सार्वजनिक निजी प्रयास है। यह इंडिया स्टैक की अंतिम परत बनाता है। दीपा इंडिया स्टैक की अंतिम परत बनाता है। अब India stack application programming interface का एक सेट होता है। यह सरकारों, व्यवसायों, स्टार्टअप्स, डेवलपर्स की एक विशेष डिजिटल अवसंरचना का उपयोग करने की अनुमति देता है इंडिया स्टैक। इसका कार्य क्या है? यह एक डिजिटल ढांचा तैयार करेगा। यह ढांचा उपयोगकर्ताओं की सहमति, प्रबंधकों जैसे तीसरे पक्ष की संस्थाओं के माध्यम से अपनी शर्तों पर अपना डेटा साझा करने की अनुमति देता है। योटा डी वन, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी हम लोग बनाए थे। योटा डी वन क्या है? यह देश का सबसे बड़ा और उत्तर भारत का पहला हाइपर स्केल डेटा सेंटर है, जो कि ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया गया है। यह केंद्रीकृत स्थान में एक समर्पित सुरक्षित जगह है, जहां कंप्यूटिंग और नेटवर्क उपकरण की बड़ी मात्रा में डेटा एकत्रण, भंडारण, प्रसंस्करण, वितरण और पहुंच की अनुमति देने के उद्देश्य से स्थापित किया गया है। यह डेटा को स्टोर करेगा, सर्वर आदि को अंतिम उपयोगकर्ता के स्थलों से जोड़ेगा, प्रसंस्करण मेमोरी आदि प्रदान करते हैं जो एप्लीकेशन को चलाते हैं। फाइव जी पाँचवीं पीढ़ी का इंटरनेट कनेक्शन। यह फाइव जी टेस्ट बेड को आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में आठ संस्थानों ने बहु स्थान भागीदारी परियोजना के रूप में विकसित किया गया है। यह देश का पहला फाइव जी टेस्ट बेड है। इसकी मदद से स्टार्टअप और उद्योग जगत के प्रतिभागी स्थानीय संस्थान द्वारा उत्पादों का परीक्षण किया जाएगा। ये three G, four G, five G, six G में मेन अंतर है। इनका बैंडविड्थ में डिफरेंस है, ये आप देख सकते हैं, और इनकी औसत गति में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। लेटेंसी तो लगभग ना के बराबर रह जाएगी, सिक्स जी में लेटेंसी ना के बराबर रह जाएगी। फाइव जी सेलुलर नेटवर्क की पांचवी पीढ़ी है। इसकी विशेषताएं क्या हैं? लो बैंड, स्पेक्ट्रम चार्ट वन पर गीगा हर्ट्ज एक चार्ट पर एक गीगा हर्ट्ज से कम के इसमें बैंडविड्थ में इसको चलाया जा सकेगा। कम आबादी वाले क्षेत्रों के लिए और बिल्ट अप क्षेत्रों में इंडोर कवरेज प्रदान करने के लिए यह सर्वाधिक उपयुक्त होता है। मिड बैंड क्या है? यह एक गीगा हर्ट्ज से छः गीगा हर्ट्ज तक का जो बैंडविड्थ होती है वह मिड बैंड कहलाता है। यह 5G के लिए आदर्श है क्योंकि यह लंबी दूरी तय करते हुए काफ़ी सारा डाटा ले जाने में सक्षम है। हाई बैंड क्या है? ये 24 गीगाहर्ट्ज बैंड और उससे ऊपर का है। यह कम दूरी के लिए अत्यधिक तेज़ गति प्रदान करता है। जितना बैंड बढ़ता जाएगा, रेंज इसकी बढ़ती जाएगी, उतनी स्पीड भी बढ़ेगी, लेकिन उसकी दूरी, डेटा ट्रांसफ़र करने की जो दूरी होगी वो कम होती चली जाएगी। अब इसमें देखते बहुत ज़्यादा इसमें नहीं है। एक है नेटवर्क स्लाइसिंग, इसको देख लेते हैं, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेटवर्क स्लाइसिंग एक नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन है। यह एक सामान्य भौतिक बुनियादी ढांचे के शीर्ष पर कई नेटवर्क बनाने की अनुमति देता है। स्लाइस या हिस्से को एप्लीकेशन, उपयोग, मामले या ग्राहक की विशेष आवश्यकताओं के आधार पर आवंटित किया जा सकता है। यह कॉन्फ़िगरेशन 5G संरचना का एक अनिवार्य घटक बन गया है। मतलब इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि स्लाइसिंग के ज़रिए अगर आप अपनी कंपनी को निर्देशित करते हैं कि जब आप क्रोम ब्राउज़र चलाएंगे, जब आप क्रोम ब्राउज़र चलाएंगे या सफारी चलाएंगे तो इसमें आपको इंटरनेट स्पीड आप बता सकेंगे कि मुझे इतनी ज़्यादा स्पीड इसमें चाहिए, या कि आप यूट्यूब चलाएंगे तो आप इनको बता सकते हैं कि यूट्यूब में हाई स्पीड चाहिए। अब आप कोई दूसरा ब्राउज़र चला रहे हैं, मान लीजिए आप फायरफॉक्स चला रहे हैं, तो आप इसमें इसको निर्देशित कर सकते हैं कि मुझे इसमें इतनी हाई स्पीड की आवश्यकता नहीं है। यही है नेटवर्क स्लाइसिंग, अलग-अलग उद्देश्यों के लिए अलग-अलग स्पीड प्रोवाइड कराई जा सकती है इसके द्वारा। अब एक टर्म है फाइबराइजेशन। फाइबराइजेशन क्या है? यह ऑप्टिकल फाइबर केबल के माध्यम से रेडियो टावरों को एक दूसरे से जोड़ने की प्रक्रिया है। यह नेटवर्क का वह हिस्सा है जो 5G सेवा में उपयोग किए गए डेटा की बड़ी मात्रा में नेटवर्क को, नेटवर्क के कोर को एक छोर से जोड़ता है। इसके अलावा यह अतिरिक्त बैंडविड्थ और मजबूत बैकहॉल आधार भी प्रदान करता है। वर्तमान में भारत में केवल 33% फाइबर केबल से जुड़े हुए हैं। वर्तमान में केवल 33% टाइबर टावर ऐसे हैं जो कि फाइबर केबल से जुड़े हैं। वहीं यूएसए में 80%, जापान और चीन में लगभग 90% के जो रेडियो टावर हैं वो फाइबर से, फाइबर ऑप्टिक्स से जुड़े हुए हैं। अगला देख लेते हैं, 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी की गई है। इस नीलामी में 600 मेगाहर्ट्ज, 800 मेगाहर्ट्ज और 2300 मेगाहर्ट्ज के के बैंड में स्पेक्ट्रम के लिए कोई बोली प्राप्त नहीं हुई है। अलग-अलग 10 बैंड में स्पेक्ट्रम की पेशकश की गई थी, जिसमें से 600, 800 और 2300 मेगाहर्ट्ज के लिए कोई बोली प्राप्त नहीं हुई है। विभाग दो बोलियां 5G बैंड 3300 मेगाहर्ट्ज और 26 गीगाहर्ट्ज के लिए थी, जबकि एक चौथाई से अधिक की मांग 700 गीगाहर्ट्ज के लिए थी।
और जियो ने इस नीलामी में शीर्ष बोली दा बोली लगाई है। याद रखिएगा, जियो ने ये जो स्पेक्ट्रम का 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी हुई है उसमें लगभग डेढ़ लाख करोड़ रुपए से अधिक मतलब सॉरी डेढ़ लाख करोड़ तो टोटल का बिक्री हुई है, लेकिन जियो ने सबसे ज़्यादा 5G स्पेक्ट्रम में नीलामी की बोली लगाई है। इसमें कुछ विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम दिए गए हैं। रेडियो वेव्स होते हैं, माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी, एक्सरे, गामा रे, इनका यूज दिया गया है। रेडियो वेव्स रेडियो टेलीविज़न के प्रसारण में, माइक्रोवेव खाना पकाने, टेलीफोन, अन्य संकेतकों में भी, राडार में भी यूज किया जाता है माइक्रोवेव। इंफ्रारेड क्या है? यह सूर्य, अग्नि या से ऊष्मा उत्पन्न करता है। दृश्य प्रकाश वस्तुओं को देखने योग्य बनाता है। पराबैंगनी यह फ्लोरेसेंट ट्यूब में प्रयुक्त होती है, इससे त्वचा द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। और एक्सरे शरीर के अंदर वस्तुओं के अंगों को देखने के लिए यूज कर, अंगों को नहीं सॉरी अंदर रख, अंदर और वस्तुओं को अंदर रख देखने के लिए, जैसे कोई भी आप एयरपोर्ट जाते होंगे वहाँ पे चेकिंग करते हैं तो एक्सरे के द्वारा ही अंदर देख लेते हैं कि आप चक्कू लेके गए हैं कि नहीं। गामा रे कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए एक दवा के रूप में काम करता है। कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए कौन से रे का यूज करते हैं? गामा रे का यूज करते हैं। अब देख लेते हैं 5G open radio access network ये क्या है। 5G open radio access network और अन्य उत्पादों को एक साथ विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। किसने हस्ताक्षर किया है? Centre for development of telematics, बाइसिंग और VDN technologies private limited. रैन के बारे में देख लेते हैं। यह नेटवर्क का एक हिस्सा होता है, वे मुख्य नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर को एंड यूजर्स से जोड़ता है। ओपन रैन के लाभ क्या होंगे? इससे इंटेलिजेंस और प्रोग्रामेबल नेटवर्क बन सकता है, स्वामित्व की कुल लागत में कमी आएगी, स्वचालन और प्रबंधनीयता सुगम होगी और बाजार की बढ़ती मांग के अनुरूप इसको डेवलप किया जा सकता है। नवाचार संबंधी क्षमता भी इसमें अधिक है, विक्रेता संबंधी विविधता भी है और रेडियो नेटवर्क संबंधी डेटा सेंटर इकोनॉमिक्स का काम करेगा ओपन रैन। इसमें 5G से रिलेटेड ये भी हो सकता है कि क्वेश्चन आ सकता है कि कितने प्रकार का होता है। ये दो प्रकार का होता है मोटा मोटा, एक होता है स्टैंड अलोन 5G और एक होता है non stand alone 5G। Stand alone 5G क्या होता है? यह दूरसंचार नेटवर्क है जहां कोर नेटवर्क और रेडियो एक्सेस नेटवर्क दोनों को 5G में अपग्रेड किया जाता है। जैसे कोर नेटवर्क यानी कि जैसे अभी 4G core core network अधिकतर मोबाइल में चल रहा है तो इसको भी नेटवर्क किया जाएगा और रेडियो एक्सेस जो नेटवर्क होगा, जो टावर में जो भी रेडियो रेडियो टावर में जो भी नेटवर्क होगा, इसको भी 5G के लिए अपग्रेड किया जाएगा। यह कहलाएगा स्टैंड अलोन 5G।
और यह L T E network five G wireless संचार मानक को प्रतिस्थापित करता है। साथ ही मौजूदा फोर जी कोर के साथ किसी भी अंतःक्रिया के बिना फाइव जी सेवा के पूरी तरह से स्वतंत्र संचालन को संभव बनाता है। Non stand non stand alone five G क्या है? इसमें नेटवर्क के केवल रैन के ही हिस्से को, रेडियो एक्सेस नेटवर्क को ही अपग्रेड किया जाता है। इसमें कोर नेटवर्क को अपग्रेड अपग्रेड नहीं किया जाता। इसे मौजूदा फोर जी नेटवर्क पर बनाया गया है। मतलब जो non non stand alone five G network है, अभी जो फोर जी मोबाइल सिस्टम है उन पे भी ये कार्य कर सकता है। Non standard non stand alone five G पर स्टैंड अलोन का लाभ क्या है कि यह बेहतर आवाज़ की गुणवत्ता गुणवत्ता और तीव्र गति, बहुत कम लेटेंसी आदि उपलब्ध करवाता है। स्टैंड अलोन फाइव जी के समक्ष चुनौती क्या है? ये सभी फ़ोन में स्टैंड अलोन फाइव जी का सपोर्ट नहीं करेंगे और इनकी कीमत भी अधिक होगी। सैटेलाइट कम्युनिकेशन ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि ट्राई ने सैटेलाइट अर्थ स्टेशन गेटवे की स्थापना और संचालन के लिए लाइसेंसिंग फ्रेमवर्क की सिफारिश जारी की है। ये उपग्रह के बारे में आप जानते हैं, सैटेलाइट संचार के लाभ भी आपको पता है। सैटेलाइट इंटरनेट क्या है कि सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट प्रोवाइड करवाना। सैटेलाइट आधारित कनेक्टिविटी भू स्थिर कक्षा, भूमध्य कक्षा व निम्न भू कक्षा का उपयोग कर प्रदान की जा सकती है। यह सैटेलाइट टेलीविज़न से अलग होती है। सैटेलाइट इंटरनेट सेवा में दो तरफा इंटरनेट सिग्नल का प्रवाह होता है। साथ ही इसके साथ डेटा के प्रवाह के लिए बहुत अधिक मात्रा में बैंडविड्थ की आवश्यकता होती है। याद रखिएगा, यह सैटेलाइट इंटरनेट जो है सैटेलाइट टेलीविज़न टेक्नोलॉजी से अधिक होता है, दोनों में समानता नहीं होती है। यह भूमिगत कॉपर फाइबर नेटवर्क पर आधारित नहीं होती। इसके तहत अंतरिक्ष में स्थापित उपग्रह को ब्रॉडबैंड सिग्नल भेजकर और उसे ब्रॉडबैंड सिग्नल प्राप्त करके इंटरनेट सेवाएं प्राप्त की जा सकती हैं। अन्य संचार नेटवर्क जो न्यूज में थे, वाईफाई। रेलटेल ने 22 राज्यों के 100 रेलवे स्टेशनों पर अपनी सार्वजनिक वाईफाई सेवाओं के लिए पीएम वानी योजना आधारित पहुंच शुरू की है। पीएम वानी योजना काहे के लिए है? स्टेशनों पर वाईफाई सेवाओं को उपलब्ध करवाना। वाईफाई नेटवर्क को रेलटेल सी डॉट द्वारा निर्मित मोबाइल ऐप वाई डॉट के माध्यम से भी एक्सेस किया जा सकता है। वाई डॉट क्या है? यह एक मोबाइल ऐप है जो इंटरनेट जो पीएम वानी योजना के तहत प्रोवाइड कराए गए वाईफाई को एक्सेस के लिए यूज किया जा सकता है। वाई डॉट पीएम वानी की शुरुआत दूरसंचार विभाग ने की है। इसका उद्देश्य सार्वजनिक वाईफाई हॉटस्पॉट प्रदाताओं के माध्यम से ब्रॉडबैंड सुविधा प्रदान करना है। इसने इससे देश में वायरलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। वाईफाई या वायरलेस फिडेलिटी एक वायरलेस नेटवर्किंग तकनीक है। यह desktop, computer, laptop, mobile phone, smart TV आदि में यूज किया जाता है। स्प्लिंटर नेट, स्प्लिंटर नेट क्या है, इसको भी माइंड में रखिएगा। स्प्लिंटर नेट ये, ये क्या है कि जब युद्ध चल रहा है जो रूस और यूक्रेन के बीच में, इसके कारण इंटरनेट के खंडित होने की संभावना बनी रहती है, क्योंकि अभी इंटरनेट कैसे चल रहा है? समुद्र में फाइबर ऑप्टिक्स वायर के थ्रू चल रहा है। कोई भी मिसाइल दागा मिसाइल दागा, मान लीजिए कि कोई भी फाइबर ऑप्टिक्स डैमेज हो गई तो उन जगहों के, उन दोनों जगहों के बीच में इंटरनेट कनेक्शन लॉस हो जाता है। स्प्लिंटर नेट का अर्थ देशों द्वारा राजनीतिक उद्देश्यों से कंटेंट को फिल्टर करने या पूरी तरह से अवरुद्ध करने के कारण इंटरनेट का तेज़ी से खंडित होना है। स्प्लिंटर नेट क्या है कि जब देश खुद से मतलब खुद से एक्शन लेके उनमें कोई कंटेंट फ़िल्टर करना चाहते हैं, जैसे चाइनीज चाइनीज़ गवर्नमेंट अपना कंटेंट फ़िल्टर करती है, शेष विश्व से उनका अलग ही सिस्टम चलता है, वो किसके द्वारा? स्प्लिंटर नेट के द्वारा ही चलता है। या पूरी तरह से अवरुद्ध करने के कारण इंटरनेट का तेज़ी से विखंडित होना है। चीन का ग्रेट फायरवॉल जो है वह स्वदेशी रूप से विकसित ऑनलाइन सेवाओं को प्रोत्साहित करता है। इस प्रकार यह अमेरिकी तकनीकी दिग्गजों को बाहर रखता है, चीन का ग्रेट फायरवॉल। रूस ने 2019 में संप्रभु इंटरनेट कानून online iron curtain, iron curtain मतलब लोहे का पर्दा, एक ऐसा पर्दा लगा दिए लोहे का जिसके थ्रू इधर आर पार नहीं जा सकता इंटरनेट को रोकने के लिए। इसने देश को शेष विश्व से अपना इंटरनेट डिस्कनेक्ट करने में सक्षम बनाया है। ऑनलाइन आर्टन आयरन कर्टन क्या है? यह अपने देश को शेष विश्व से डिस्कनेक्ट करने के लिए सक्षम बनाने का एक सिस्टम है जो कि रूस द्वारा 2019 में बनाया गया। गीगामेश क्या है? यह अभिनव वायरलेस नेटवर्क समाधान है। यह किस लिए यूज होता है कि जहाँ पे भीड़ भाड़ जैसी चीज़ें हैं वहाँ पे फोर जी डाउन हो जाता है, उसमें यूज उसमें यूज आता है क्या? गीगामेश इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए। आपने महसूस किया होगा कि जब आप कहीं बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगह में चले जाते हैं तो आपका फोर जी का जो इंटरनेट है वो स्लो पड़ जाता है। उससे निपटने के लिए गीगामेश टेक्नोलॉजी लाई गई है। इसे डीप टेक स्टार्टअप एस्ट्रोम ने विकसित किया। गीगामेश किसने विकसित किया है? एस्ट्रोम ने विकसित किया है। इस स्टार्टअप को भारतीय विज्ञान संस्थान के अंतर्गत technology innovation hub, artificial intelligence and robotics technology park ने समर्थन प्रदान किया है। हमारा अगला टॉपिक है VPN, virtual virtual private network. अभी वीपीएन न्यूज में क्यों है? क्योंकि सर्ट इन, सर्ट इन क्या है? ये आपात कंप्यूटर, भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल है। सर्ट इन भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल है और इसने अभी क्या किया है कि वीपीएन नेटवर्क प्रोवाइडर्स को अपने ग्राहक की जो भी इंफॉर्मेशन होगी उनसे रिलेटेड रिकॉर्ड्स को बनाए रखने के लिए दिशा निर्देश दिया है। और क्या दिशा निर्देश दिया है कि वीपीएन प्रदाताओं के लिए कम से कम पाँच वर्षों तक व्यापक ग्राहक सूचनाओं की श्रृंखला को बनाए रखना आवश्यक होगा। यहाँ तक कि पंजीकरण रद्द होने के बाद या वापस होने के बाद भी संबंधित रिकॉर्ड का प्रबंधन होगा। यहाँ पंजीकरण रद्द होने के बाद का मतलब क्या है कि जैसे कोई भी वीपीएन प्रोवाइडर कंपनी है, मान लेते हैं कि ये कंपनी ए है, अब ये कंपनी बंद हो गई या इसका पंजीकरण रद्द हो गया, तो भी इसको अगले पाँच साल तक जिस दिन से इसने डेटा एकत्रित किया है उसका डेटा अगले पाँच साल तक अपने पास संरक्षित रखना होगा। ऐसा नए दिशा निर्देश के द्वारा किया गया है। सर्ट ने डेटा सेंटर कंपनी और क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजों को भी प्रयोक्ता डेटा एकत्र करने तथा संग्रहित करने के लिए निर्देश दिया है। इसमें जो भी डेटा सेंटर कंपनियां और क्रिप्टो करेंसी जो कंपनियां हैं, एक्सचेंज हैं, जैसे वजीर एक्स हो गया, बहुत सारे प्लेटफॉर्म आ गए हैं क्रिप्टो करेंसी के, वो सारे प्लेटफॉर्म को भी सर्ट इन ने दिशा निर्देश दिया है कि आप पाँच साल तक कम से कम ग्राहकों की सूचनाओं का ब्यौरा रखेंगे। वीपीएन देख लेते हैं। वीपीएन क्या है? ये एक तरीके का इनक्रिप्शन सिस्टम है कि नॉर्मली क्या होता है कि एक इंटरनेट प्रोवाइडर होता है और एक इन, इन, इंटरनेट सिस्टम होता है और इंटरनेट प्रोवाइडर कंपनी होती है और होता है ग्राहक। इनके बीच में किसी भी प्रकार का कोई इनक्रिप्शन नहीं होता। इस बीच में कोई भी थर्ड पर्सन आके आपकी इंफॉर्मेशन को हैक कर सकता है। लेकिन जब जो वीपीएन प्रोवाइडर होते हैं तो जब भी इंटरनेट और डिवाइस के बीच में एक वीपीएन सर्वर आ जाता है। अब ये वीपीएन सर्वर क्या करता है कि आपके इंफॉर्मेशन को इनक्रिप्टेड कर देता है, कोडेड कोडेड फॉर्म में कर देता है, जो कि इंटरनेट सेवा प्रदाता को भी नहीं पता चल पाती है वो इन्फॉर्मेशन। अब वो इन्फॉर्मेशन जो वीपीएन क्लाइंट है उसके तक उसके आने तक वो फिर से डी इनक्रिप्टेड हो जाती है, उसके डिवाइस में डी इनक्रिप्टेड हो जाती है। जो इंटरनेट सेवा प्रदाता है, यहाँ से जो हैकिंग की संभावना बनती थी तो वो वीपीएन सिस्टम में समाप्त हो जाती है। वीपीएन का उपयोग करने का लाभ क्या है? प्रोटोकॉल का इनक्रिप्शन कर सकता है, यानी कि इंफॉर्मेशन वगैरह काफ़ी बचा सकता है। और इससे जुड़ी समस्या क्या है कि इससे डाटा चोरी और साइबर सुरक्षा संबंधी मुद्दे हो सकते हैं। अगर वीपीएन वीपीएन प्रोवाइडर ही आपका डाटा चोरी कर ले तो दूसरा तो नहीं कर पाएगा, लेकिन वीपीएन प्रोवाइडर भी तो आपका डाटा चोरी कर सकता है, ये भी इसमें खतरा बना रहता है। अगला टॉपिक है dark net. Dark net dark net news में क्यों है? क्योंकि एक हाइड्रा मार्केट आपने न्यूज़ में सुना होगा कि एक तरीके का ब्लैक मार्केट है ये। हाइड्रा मार्केट को जर, जर्मनी ने बंद कर दिया है और इसका संबंध रूस से जोड़ा जाता है। हाइड्रा मार्केट रूस से जोड़ा जाता है। ये है क्या? यह दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पुराना डार्क नेट मार्केट प्लेस माना जाता है। डार्क नेट में क्या काम होता है कि आप इस डायग्राम में देखिए कि ये पूरा मान लीजिए कि ये इंटरनेट है। इंटरनेट में ऊपर का हिस्सा सरफेस वेब कहलाएगा। अब सरफेस वेब में चार परसेंट गूगल का डेटा है, कुछ हिस्सा बिंग का है, कुछ हिस्सा विकीपीडिया है। ये सरफेस वेब नॉर्मल लोगों को, मतलब सामान्य जनता को अवेलेबल होता है, जो कि गूगल, विकीपीडिया और बिंग प्लेटफॉर्म के ज़रिए उपलब्ध करवाया जा सकता है। वो सरफेस वेब कहलाता है, नॉर्मल लोगों के उपयोग के लिए अवेलेबल रहता है, या कि नॉर्मल ब्राउज़र के थ्रू इसको सर्च किया जा सकता है। अब इसके अंदर आते हैं, आता है डीप वेब। डीप वेब क्या है? इसे सरफेस वेब क्रॉलर एक्सेस नहीं कर सकते हैं, यानी कि नॉर्मल ये गूगल, बिंग और विकीपीडिया वाले जो भी सिस्टम है वो इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। इसमें होता क्या है? इसमें होता है मेडिकल रिकॉर्ड्स, कानूनी दस्तावेज, वैज्ञानिक रिपोर्ट, सब्सक्रिप्शन जानकारी और प्रतिस्पर्धी वेबसाइट वगैरह इसमें होती हैं। वो डीप वेब में, डीप वेब में होती हैं। एकेडमिक जानकारी भी डीप वेब में ही होती है। बहुभाषी डेटाबेस, वित्तीय रिकॉर्ड, सरकारी संसाधन, विशिष्ट रिपोजिटरी, संगठन विशिष्ट रिपोजिटरी आदि ये सब डीप वेब में ही होते हैं। अब इसके अंदर और आप जाएंगे तो आपको मिलेगा डार्क वेब। डार्क वेब क्या है? यह केवल टॉर जैसे कुछ ब्राउजर्स के माध्यम से एक्सेस किया जा सकता है। इसको नॉर्मली आप क्रोम ब्राउजर, ब्राउजर या सफारी ब्राउजर से से एक्सेस नहीं कर सकते। डार्क ब्राउजर, डार्क वेब को टॉर जैसे कुछ ब्राउजर से ही एक्सेस किया जा सकता है। डीप वेब प्रौद्योगिकी की डार्क वेब में शून्य भागीदारी होती है। जो डीप वेब सिस्टम है इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वह डार्क वेब में बिल्कुल भी नहीं होती है। और इनमें होता क्या है, डार्क वेब में होता क्या है, इसमें नशीले पदार्थों की तस्करी की जाती है, प्राइवेट कम्युनिकेशन किया जाता है, राजनीतिक विरोध किया जाता है, पता ही नहीं चलता किसने क्या कह दिया, गैर कानूनी जानकारी इसमें साझा की जाती है और टॉर इनक्रिप्टेड साइट्स द्वारा ही इनको एक्सेस किया जा सकता है। अब डार्क वेब लगभग पूरे इंटरनेट का लगभग नब्बे, नब्बे परसेंट होता है और छः, छः परसेंट क्या है, ये टॉर इनक्रिप्टेड साइट्स होती हैं जो छः परसेंट होती हैं। सॉरी, डार्क वेब छः परसेंट होता है और डीप वेब नाइन्टी परसेंट होता है और सरफेस वेब सिर्फ चार परसेंट होता है। डार्क नेट के बारे में इस, इसे डार्क वेब के रूप में भी जाना जाता है। डार्क नेट को यह वह हिस्सा होता है जो पारंपरिक सर्च इंजनों के माध्यम से एक्सेस नहीं किया जा सकता, ये तो बात कर चुके हैं। डार्क नेट पर सभी कंटेंट इनक्रिप्टेड होता है और विशेष प्रकार के ब्राउजर जैसे the onion ring, Tor browser की द्वारा ही इनको एक्सेस किया जा सकता है। जन सामान्य के लिए आसानी से उपलब्ध मानक सर्च इंजनों को एक्सेस किए जा सकने वाले इंटरनेट को सरफेस वेब कहते हैं, ये आपको ऊपर ही बताया जा चुका है।
इसका उपयोग निम्नलिखित लोग करते हैं। दमनकारी व्यवस्था में काम करने वाले पत्रकारों और नागरिकों द्वारा, मतलब जैसे चीन हो गया, चीन के जो भी पत्रकार वगैरह होंगे जो सरकार से खुश नहीं होंगे वो टॉर ब्राउज़र का यूज करते हैं डार्क नेट को उपयोग करने के लिए, वहाँ पे इंफॉर्मेशन लीक करने के लिए। शोधकर्ताओं और छात्रा छात्रों द्वारा ताकि वे संवेदनशील विषयों पर शोध कर सकें। कानून प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा इनको किया जा सकता है। डार्क नेट के से जुड़ी कुछ चिंताएं हैं, जैसे गुमनामी अज्ञात बने रहने का विकल्प प्रदान करता है, अवैध गतिविधियाँ इससे बढ़ती हैं, निजता नैतिक संबंधी चिंताएं भी इसमें होती हैं, नशीली दवाओं का भी इसमें कारोबार काफ़ी ज़्यादा होता है, आतंकवादियों द्वारा भी इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। अगला टॉपिक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? यह कोई भी तकनीक जो मशीनों को मनुष्यों की तरह कार्य करने के लायक बनाती है वह कहलाती है artificial intelligence technology. Machine learning क्या है? एक तरीके का एल्गोरिदम है जो कंप्यूटर को स्पष्ट रूप से प्रोग्राम किए बिना उदाहरणों से सीखने का में सक्षम बनाती है। इसमें स्पष्ट रूप से प्रोग्राम नहीं किया जाता कंप्यूटरों को कि ये डेटा अगर इनपुट दिया जाएगा तो यही आउटपुट निकलेगा। इसमें क्या है कि उदाहरणों के द्वारा कंप्यूटर खुद ही सीखता है, वो है मशीन लर्निंग। ये एक भाषा होती है। आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क क्या है? यह मस्तिष्क से प्रेरित मशीन लर्निंग है। जैसे ह्यूमन मस्तिष्क होता है उसी के रूप में डिजाइन की गई है artificial neural network. Deep learning क्या है? यह मशीन लर्निंग का ही एक उपसमुच्चय है। यह deep artificial neural network model का उपयोग करता है और स्वचालित रूप से डेटा प्रदर्शन का पदानुक्रम निर्मित करता है। आर्टिफिशियल चार प्रकार के होते हैं, एक होता है रिएक्टिव, एक होता है लिमिटेड मेमोरी, और एक होता है थ्योरी ऑफ माइंड, और एक होता है सेल्फ अवेयर। रिएक्टिव में क्या होता है? इसमें कोई स्मृति नहीं होती, यह केवल अलग अलग घटनाओं के लिए प्रतिक्रिया देता है। और लिमिटेड मेमोरी में सीखने और प्रतिक्रियाओं को बेहतर करने के लिए इसमें लिमिटेड एक मेमोरी दी जाती है, इसमें जिसमें स्मृति का उपयोग करता है। थ्योरी ऑफ माइंड क्या है? यह अन्य बुद्धिमान इकाइयों, घटकों व ज़रूरतों को समझता है। सेल्फ सेल्फ अवेयर में क्या होता है? इसमें मानव जैसी बुद्धिमत्ता और सेल्फ अवेयरनेस अवेयरनेस होती है। जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है कि आपने काफ़ी न्यूज़ में सुना होगा कि चैट जीपीटी तहलका मचाया हुआ है। ये ओपन ए आई का चैट जीपीटी है। ये क्या है? जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक उदाहरण है। गूगल का बार्ड सिस्टम है और डल डल ई D A L L E ये भी इसी का है, ओपन ए आई का ही एक ओपन ए आई का ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है। कोडेक्स भी ओपन आई का ही है, जीपीटी थ्री ही आदि ये आर्टिफि जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उदाहरण है।
और इसमें एक ये है लैम्डा। लैम्डा इसका पूरा नाम क्या है? Language model for the dialogue applications. LaMDA एक मशीन लर्निंग भाषा मॉडल है। लैम्डा एक मशीन लर्निंग भाषा मॉडल है। इसे गूगल ने चैटबॉट के रूप में निर्मित किया है। लैम्डा किसने निर्मित किया है? गूगल ने। लैम्डा एक मशीन लर्निंग मशीन लर्निंग भाषा मॉडल है जिसे गूगल ने चैटबॉट के रूप में निर्मित किया है। यह संवाद करते समय मनुष्यों की नकल करने में सक्षम है। लैम्डा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, यह संवाद करते समय मनुष्यों की नकल करने में सक्षम है। जैसे अगर आप इसके सामने रोएंगे तो ये भी रोने लग जाएगा, ऐसा कुछ है। बार्ट, जीपीटी थ्री और अन्य भाषा मॉडल के समान लैम्डा भी ट्रांसफार्मर पर बनाया गया है। यह एक न्यूरल तंत्रिका नेटवर्क संरचना है। इसे 2017 में आविष्कृत किया गया था और यह आभासी रूप से अनेक विषयों पर मुक्त वार्तालापों में संलग्न होने में सक्षम होने के लिए डिजाइन किया गया है। जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? यह ऑडियो, कोड, चित्र, टेक्स्ट सिमुलेशन और वीडियो जैसे नए कंटेंट बनाने के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है। यह मशीन लर्निंग मॉडल को बड़ी मात्रा में डेटा के साथ प्रशिक्षित करने के लिए प्राप्त किया जा सकता है। Global partnership on artificial intelligence, G P A I, global partnership on artificial intelligence, Bharat इसका अध्यक्ष है। इसकी स्थापना की गई थी 2020 में। पंद्रह जून 2020 को इसका लॉन्च लॉन्च किया गया था, global partnership on artificial intelligence. और इसके अभी वर्तमान में उनतीस सदस्य हैं और अध्यक्ष भारत है। इसका सचिवालय आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD में इसका सचिवालय अवस्थित है। किसका? Global partnership on artificial intelligence का। युवाओं के लिए जिम्मेदार एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2022, ये क्या है? राष्ट्रीय ई गवर्नेंस प्रभाग ने इंटेल इंडिया के सहयोग से युवाओं के लिए जिम्मेदार एआई 2022 कार्यक्रम शुरू किया है। यह प्रभाग इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय के अधीन कार्यरत है। यह कार्यक्रम संपूर्ण भारत में कक्षा आठ से लेकर बारह तक के सभी स्कूली छात्रों के लिए खुला है। कक्षा आठ से लेकर बारह तक के सभी स्कूली छात्रों के लिए खुला है। क्या है नाम उसका? युवाओं के लिए जिम्मेदार एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2022। थ्री प्रिंटिंग क्या है? थ्री प्रिंटिंग तकनीक ने सर्जरी, हाइपरथर्मिया, कीमोथेरेपी, चिकित्सा उपकरणों जैसे जैसे कैंसर उपचार की क्षमता को बढ़ाया है फोर डी प्रिंटिंग टेक्निक ने। यह क्या है? यह थ्री डी प्रिंटिंग का ही एक नवीन रूप है जिसे इसमें विशेष सामग्रियों का उपयोग करके उत्पादन के बाद आकार बदलने में सक्षम वस्तुओं को प्रिंट किया जाता है। ऐसी वस्तुएं प्रिंट की जाती हैं जो उत्पादन के बाद भी आकार बदल सकें, लेकिन थ्री डी प्रिंटिंग में ऐसा नहीं होता, उत्पादन के बाद आकार उनका नहीं बदलता है।
उत्पादन के बाद रूपांतरण शुरू करने के लिए नमी, तापमान, प्रकाश, विद्युत प्रवाह, तनाव, पीएच जैसे उत्प्रेरकों की आवश्यकता होती है। प्रयुक्त सामग्री क्या है? फोर डी टेक्नोलॉजी में कौन कौन सामग्री उपयोग में लाई जाती है? हाइड्रोजेल, थर्मो रिस्पॉन्सिव, फोटो और मैग्नेटो रिस्पॉन्सिव, पीजो इलेक्ट्रिक सामग्री और पीएच रिस्पॉन्सिव आदि। ये जो मटेरियल हैं ये फोर डी के लिए यूज किए जाते हैं, फोर डी टेक्नोलॉजी के लिए, फोर डी प्रिंटिंग के लिए। ये याद रखिएगा, ये हो सकता है एग्जाम में पूछ ले कि फोर डी टेक्नोलॉजी में प्रयुक्त सामग्री क्या है। हाइड्रोजेल, थर्मो रिस्पॉन्सिव, फोटो और मैग्नेटिव रिस्पॉन्सिव, पीजो इलेक्ट्रिक सामग्री, पीएच रिस्पॉन्सिव। जितने ये रिस्पॉन्सिव वगैरह आए, अगर ना याद रहे नाम तो रिस्पॉन्सिव देख के ही टिक मार दीजिएगा। गुण क्या है? Self assembly, self adaptability, self healing, shape memory और सेल्फ कंपेटिबिलिटी इसका गुण है। प्रिंटिंग तकनीक क्या? थ्री डी में उपयोग किए जाने वाली तकनीकों के समान ही fused deposition modelling, jet three D printing, selective laser melting, direct ink writing, electron beam melting आदि टेक्नोलॉजी उपयोग की जाती हैं फोर डी के लिए भी, जो थ्री डी में यूज की जाती थी। उपयोग तो पता ही है, हर जगह इसका उपयोग किया जा सकता है। क्वांटम डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? Quantum distribution, quantum key distribution, Q K D, quantum key distribution. Bengaluru का एक स्टार्टअप है क्यू एन यू लैब्स ने, इसने क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से आधुनिक सुरक्षित संचार की खोज की है। क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? इस संचार माध्यम को सुरक्षित करने की एक नवीनतम खोज है। क्वांटम प्रौद्योगिकी के बारे में देख लेते हैं। क्वांटम प्रौद्योगिकी का उद्देश्य क्वांटम भौतिकी के नियमों का उपयोग करना है, जो एटॉमिक और सब एटॉमिक स्तर पर पदार्थ तथा ऊर्जा, एटॉमिक तथा सब एटॉमिक स्तर पर पदार्थ तथा ऊर्जा के व्यवहार का वर्णन करते हैं। यह पारंपरिक भौतिकी से अलग होता है, जिसे कोई वस्तु एक समय में एक ही स्थान पर मौजूद हो सकती है। उदाहरण के लिए पारंपरिक कंप्यूटर द्विआधारी भौतिक अवस्था का उपयोग करके संचालित होते हैं, जिसका अर्थ है इनका संचालन दो स्थितियों जीरो व एक में से एक पर आधारित होता है। इसका उपयोग क्वांटम कंप्यूटिंग में, क्वांटम सिमुलेशन, क्वांटम सिमुलेशन क्या है? यह विशेष रूप से तैयार किया गया क्वांटम कंप्यूटर है, जिसका उद्देश्य भौतिक जगत के पदार्थों और रासायनिक अभिक्रियाओं का सिमुलेशन करना होता है। क्वांटम संचार ऑप्टिकल केबल्स के जरिए प्रसारित करने के लिए क्वांटम बिट्स का उपयोग किया जाता है। इसमें प्रयुक्त तकनीकें क्वांटम डिस्ट्रीब्यूशन और quantum random number generation, quantum sensing और मेट्रोलॉजी भाषा पद्धति। इसमें अलग अलग कणों जैसे फोटॉन और इलेक्ट्रॉन का सेंसर के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये कण बल, गुरुत्व, विद्युत क्षेत्र आदि के मापन के लिए आधुनिक तकनीक में अत्यंत संवेदनशील सेंसर के रूप में प्रयुक्त होते हैं। अन्य संबंधित तथ्य, किसने बनाया है? ये जो क्यू के डी प्रणाली है, इसे किसने बनाया है? क्यू एन यू लैब्स ने बनाया है। किसकी मदद से? रक्षा उत्कृष्टता के लिए नवाचार है। अब ये राष्ट्र, राष्ट्र, रक्षा उत्कृष्टता नवाचार क्या है कि यह एक ऑपरेशनल फ्रेमवर्क है, यह रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसका उत-, इसका उद्देश्य है रक्षा और एरोस्पेस क्षेत्र में नवाचार, उद्यमिता और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देना। अब क्वांटम में दो महत्वपूर्ण टर्मिनोलॉजी आती हैं, एक होता है सुपर पोजिशनिंग, दूसरा आता है क्वांटम एंटेंगलमेंट। सुपर पोजिशनिंग का मतलब होता है कि जैसे आपने तो आपने सुना होगा कि एक ही समय पर दो चीज़ें एक जैसी बिहेव नहीं कर सकती हैं, लेकिन सुपर पोजिशनिंग क्वांटम फील्ड में जब जाते हैं तो उसमें क्या होता है, प्रत्येक क्वांटम बिट एक ही समय में जीरो और वन दोनों को दर्शा सकता है। क्वांटम बिट क्वांटम कंप्यूटर में सूचना की मूल इकाई होती है। नॉर्मल कंप्यूटर में क्या होता है कि एक समय में एक या कि फिर जीरो ही कोडिंग की जाएगी, लेकिन सुपर इसमें क्वांटम कंप्यूटर में एक जीरो एक साथ ही या जीरो एक एक साथ ही कोडिंग की जा सकती है। क्वांटम एंटेंगलमेंट क्या होता है? उप परमाणु कण इस तरह उलझे या जुड़े होते हैं कि एक में किसी प्रकार का परिवर्तन दूसरे कण को भी बाधित करता है, भले ही दोनों ब्रह्मांड के किसी दो विपरीत छोर पर हों। एक कण इधर है ये ए, एक कण इधर है ये है बी। अगर मान लीजिए कि अगर इसमें एक साइड हेड है, सिक्का है मान लेते हैं क्वांटम सिक्का है, एक साइड हेड है और एक साइड टेल है। अगर ये दोनों अगर क्वांटम इंटेंगल्ड पार्टिकल हैं ए और बी, तो अगर आप टॉस करेंगे इधर अगर हेड आता है तो आप बिना देखे बता सकते हैं कि जो बी कहीं भी होगा ब्रह्मांड के किसी भी जगह पे, तो बी में टेल ही आएगा। ये दोनों इस तरह से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। यही होता है क्वांटम एंटेंगलमेंट। क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे काम करता है? इसके तहत उपयोगकर्ता बिना किसी चिंता के अपने डेटा को संचारित कर सकता है। उसका डेटा कोई व्यक्ति इंटरसेप्ट कर रहा है, मतलब वो ऐसा पहचान सकता है इसके द्वारा। इसमें कैसे करते हैं कि एक उपग्रह के द्वारा क्वांटम अवस्था के दो इंटेंगल्ड फोटॉन का निर्देश दिया जाता है एक उपग्रह के द्वारा। ये फोटॉन दो ग्राउंड स्टेशनों में, दो ग्राउंड स्टेशन बनाए जाएंगे, वहाँ पर भेजे जाते हैं। अब प्रेषक और प्राप्तकर्ता द्वारा फोटॉन की क्वांटम स्थिति की तुलना यह जांचने के लिए की जाती है कि क्या उन्हें इंटरसेप्ट किया गया है, क्योंकि, क्योंकि दो इंटेंगल्ड क्वांटम पार्टिकल दोनों अगर इसमें कोई छेड़छाड़ की जाएगी तो इधर पता ही चल जाएगा, इसीलिए दो जगह भेजा जाता है इसको। तो इस, अगर इसमें कोई छेड़छाड़ की गई होगी, इसकी पोजीशन देख के पता लग जाएगा कि इसको किसी ने इंटरसेप्ट किया है या नहीं। यदि नहीं तो डेटा को इनक्रिप्ट करने के लिए कोड बनाने हेतु फोटॉन का उपयोग करेंगे। तो अगर किसी ने इसको इन, बीच में इंटरसेप्ट नहीं किया तो फिर डेटा का मतलब आगे सेंड करने के लिए इसका कोई कोडिंग करेंगे। इसके पश्चात इनक्रिप्टेड डेटा को पारंपरिक संचार माध्यमों की तुलना में सुरक्षित रूप से भेजा जा सकता है।
क्वांटम इंटरनेट क्या है, ये अभी न्यूज़ में था, इसका भी देख लीजिएगा, एग्जाम में आ सकता है कि शोधकर्ताओं ने क्वांटम सूचना को एक बुनियादी नेटवर्क पर सफलतापूर्वक टेलीपोर्ट किया है। क्वांटम इंफॉर्मेशन को टेलीपोर्ट किया है क्वांटम इंटरनेट के माध्यम से। यह क्वांटम इंटरनेट एक नए प्रकार के नेटवर्क के निर्माण के लिए क्वांटम कंप्यूटरों के सिद्धांत सैद्धांतिक उपयोग पर आधारित एक विचार है। यह परंपरागत इंटरनेट के विपरीत है। परंपरागत इंटरनेट बाइनरी सिग्नल जीरो या वन के द्वारा दर्शाए गए उपयोग के माध्यम से संचालित होता है। इसके विपरीत क्वांटम इंटरनेट एक ही समय में जीरो या एक या दोनों के रूप में सूचना को इनकोड करने के लिए क्वांटम बिट्स या क्यूबिट्स का उपयोग करेगा। अगला है, तो अगला टॉपिक है प्रूफ ऑफ स्टेक टेक्नोलॉजी। ये क्रिप्टो ब्लॉकचेन से समझ से रिलेटेड है, क्रिप्टो क्रिप्टोलॉजी सॉरी क्रिप्टो क्रिप्टोग्राफी से रिलेटेड है। यह सॉफ्टवेयर का उपयोग करने लगा है। थोरियम ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म अब प्रूफ ऑफ स्टेक टेक्नोलॉजी का उपयोग करने लगा है। पहले यह किसमें किस टेक्नोलॉजी पर काम करता था? प्रूफ ऑफ वर्क टेक्नोलॉजी पे, लेकिन अब यह प्रूफ ऑफ स्टेक पर काम करने लगा है। सबसे पहले तो इसमें ये शब्दावली इसकी जान लीजिए, बिटकॉइनिंग माइनिंग क्या है। यह जटिल पहेलियों को हल करके नए बिटकॉइन बनाने की प्रक्रिया है। इसमें कंप्यूटर में कुछ ऐसी गणितीय समस्याएं दिखाई जाती हैं जो इनको हल कर लेता है, उससे फिर बिटकॉइन की माइनिंग उसको मतलब उसको कुछ बिटकॉइन प्रोवाइड करवाए जाते हैं, वही है बिटकॉइन माइनिंग। इसमें गणितीय पहेलियों को हल करने के लिए प्रतिस्पर्धा करने वाले विशेष चिप्स से लैस कंप्यूटर सिस्टम का उपयोग किया जाता है। माइनिंग के कार्य को सामान्यतः बिजली की सस्ती दरों एवं ठंडे मौसम वाले देशों में अधिक किया जाता है, जैसे चीन हो गया, यूएसए हो गया, रूस हो गया और कजाकिस्तान आदि जगहों में माइनिंग बड़ी मात्रा में की जाती है। अब इसमें ब्लॉकचेन में लेन देन कैसे किया जाता है? सर्वप्रथम लेन देन के लिए अनुरोध किया जाता है और इसे प्रमाणित किया जाता है। इसके बाद क्या करें, लेन देन को दर्शाने वाला एक ब्लॉक निर्मित होगा, एक अलग से ब्लॉक निर्मित होगा। इस ब्लॉक को कई जगह नोड बने होते हैं, उन नोड पे भेज दिया जाएगा। अब नोड्स लेन देन की पुष्टि करेंगे। अब इसके बाद प्रूफ ऑफ वर्क के लिए नोड्स को पुरस्कृत किया जाता है। ये जो पुष्टि करते हैं यही है प्रूफ ऑफ वर्क। इसके लिए इनको इनाम दिया जाता है। इनाम के रूप में आमतौर पर क्रिप्टो करेंसी ही दी जाती है। ब्लॉकचेन ब्लॉक, ये जो नया ब्लॉक आया ये मौजूदा ब्लॉकचेन से जुड़ जाता है और इस नए अपडेट को पूरे नेटवर्क में विस्तारित कर दिया जाता है। इस प्रकार के लेन देन की प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है। अब देख लेते हैं प्रूफ ऑफ वर्क और प्रूफ ऑफ स्टेक के बीच में मुख्य अंतर क्या है।
प्रूफ ऑफ वर्क क्या है? यह बिटकॉइन वस्तुतः माइनिंग प्रक्रिया के माध्यम से ब्लॉकों के निर्माण और नेटवर्क की अखंडता को विनियमित करने के लिए प्रूफ ऑफ वर्क का उपयोग करता है। इससे प्रूफ ऑफ वर्क क्या के लिए यूज होता है? ब्लॉकों के निर्माण और नेटवर्क की अखंडता, मतलब नेटवर्क से कोई छेड़छाड़ ना हो, इसके लिए प्रूफ ऑफ वर्क का उपयोग किया जाता है। और प्रूफ ऑफ स्टेक क्या है? यह वैकल्पिक सर्वसम्मति आधारित प्रणाली है। इसके तहत टोकन के मालिकों को नेटवर्क का नियंत्रण सौंपा जाता है। इसमें नेटवर्क का नियंत्रण जो टोकन के मालिक होते हैं उनको सौंपा जाता है और इसमें ऐसा नहीं होता, ये स्वतंत्र होता है प्रूफ ऑफ वर्क सिस्टम। कार्यप्रणाली क्या है? इसके तहत राहत श्रृंखला में एक ब्लॉक को भी जोड़ने के लिए माइनर को अपनी कंप्यूटिंग प्रोसेसिंग क्षमता द्वारा प्रतिस्पर्धी तरीके से कठिन गणितीय पहेली हल करना पड़ता है। लेकिन इसमें किसी भी प्रतिस्पर्धी के बिना उपयोगकर्ता की हिस्सेदारी के आधार पर एल्गोरिदम के माध्यम से ब्लॉक निर्माता को चुना जाता है। जितनी उसकी हिस्सेदारी है, जैसे शेयर मार्केट में होता है कि जिसकी जितनी ज़्यादा हिस्सेदारी वो कंपनी में उतना ही मालिकाना हक रखेगा, वैसे ही होता है proof of stake. Share market से आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि शेयर मार्केट में एक होता है स्टॉक होल्डर और एक होता है स्टेक होल्डर, स्टेक होल्डर और एक होता है शेयर होल्डर। शेयर होल्डर्स होते हैं जिनके पास किसी कंपनी में एक परसेंट से less than one percent of share, एक परसेंट से कम शेयर जिसके पास होते हैं वो होते हैं शेयर होल्डर। और स्टेक होल्डर होते हैं जिनके पास किसी कंपनी की हिस्सेदारी में एक परसेंट से अधिक की हिस्सेदारी होगी तो वो होंगे स्टेक होल्डर। सेम चीज़ इसमें है प्रूफ ऑफ स्टेक में कि उपयोगकर्ता को उपयोगकर्ता को किसी प्रतिस्पर्धी के बिना उपयोगकर्ता को हिस्सेदारी के आधार पर एल्गोरिदम के माध्यम से ब्लॉक निर्माता को चुना जाता है। लेकिन प्रूफ ऑफ वर्क में हिस्सेदारी कोई मायने नहीं रखती है। इसमें माइनर को अपनी क्षमता के द्वारा जो भी पहले जो भी गणितीय समस्या उनको दी जाएगी, जो पहले हल कर लेगा उसी को माइनिंग दे दी जाएगी। क्रिप्टो करेंसी नेटवर्क के तहत इक्यावन प्रतिशत माइनिंग हैश रेट को नियंत्रित करने वाले माइनर के समूह द्वारा ही श्रृंखला में किसी संदिग्ध ब्लॉक को जोड़ा जाता है। हैश रेट क्या होता है? यही एक गणितीय पहेलियों को हल करने का एक सिस्टम है जिसे हैश रेट कहते हैं। और क्रिप्टो करेंसी नेटवर्क पर मौजूदा कुल क्रिप्टो करेंसी के इक्यावन परसेंट हिस्से के धारक ही श्रृंखला में किसी संदिग्ध ब्लॉक को जोड़ सकते हैं। पहेली को हल करने वाले पहले माइनर, इसमें मेन अंतर आप ऐसे समझिए जो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पहेली को हल करने करने वाले पहले माइनर को उसकी काम के लिए पुरस्कृत किया जाता है, जबकि स्टेक प्रूफ ऑफ स्टेक में ब्लॉक के निर्माण हेतु पुरस्कृत नहीं किया जाता, इसलिए ब्लॉक निर्माता द्वारा लेन देन शुल्क वसूला जाता है।
प्रूफ ऑफ वर्क में कोई लेन देन शुल्क नहीं वसूला जाता, जो भी पहले हल कर लेगा उसको क्रिप्टो करेंसी दी जाएगी। लेकिन प्रूफ ऑफ स्टेक में क्या होता है कि लेन देन शुल्क दिया जाता है, इसमें पहले पहले का कोई झंझट नहीं होता है। प्रूफ ऑफ वर्क में ऊर्जा की अधिक खपत होती है, इसलिए क्योंकि माइनर्स इसके तहत नेटवर्क पर सभी माइनर्स को लेन देन करने और लेन देन की सत्यापित करने की अनुमति होती है। लेकिन प्रूफ ऑफ स्टेक के तहत माइनर्स की जगह वैलिडेटर्स का उपयोग किया जाता है। इसमें केवल शीर्ष हितधारकों को ही वैलिडेटर्स बनाया जाता है, जिसका जिस कम क्रिप्टो करेंसी वाली कंपनी में जितना ज़्यादा शेयर होगा उतना ही, उतने ही लोगों को वैलिडेटर्स बनाया जाएगा, सभी लोग इसमें नहीं बनते। लेकिन प्रूफ ऑफ वर्क सिस्टम में सभी लोग सत्यापित करने के लिए प्रयास कर सकते हैं, जो पहले गणितीय समस्या हल कर देगा उसको दे दिया जाएगा। इसमें ऐसा नहीं है, इसलिए इसमें ऊर्जा की खपत, प्रूफ ऑफ स्टेक में ऊर्जा की खपत कम होती है। ये दो टर्म, एक टर्म है नॉन फंजिबल टोकन, ये इंपॉर्टेंट है, ये पीटी में आ भी चुका है। नॉन फंजिबल टोकन एक डिजिटल ऑब्जेक्ट होता है जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी द्वारा निर्धारित प्रमाणिकता के प्रमाण पत्र के साथ एक ड्राइंग, एनिमेशन, संगीत, संगीत का खंड या फोटो या वीडियो हो सकता है। वर्चुअल ऑब्जेक्ट जो वास्तव में एक कंप्यूटर फाइल है को इसके प्रमाण पत्र के साथ विनिमय या विक्रय किया जा सकता है। इन संपत्तियों को टोकनाइज करना धोखाधड़ी की संभावनाओं को कम करते हुए अधिक कुशलता से क्रय विक्रय व्यापार करने की अनुमति देता है। एनएफटी की विशेषताएं क्या हैं नॉन फंजिबल टोकन की? ये किसी भी अन्य समान टोकन से इनका मूल्य भिन्न होता है, ये किसी के बराबर नहीं हो सकते हैं और ये डिजिटल रूप से दुर्लभ होते हैं, मतलब ये एक ही होगा, एनएफटी एक ही होगा, इसके जैसी कोई दूसरी चीज़ नहीं होगी। इन्हें संपूर्ण रूप से क्रय या विक्रय किया जाना चाहिए क्योंकि प्रतिमोच टोकन के विपरीत उन्हें विभाजित नहीं किया जा सकता। जैसे आपके पास दस रुपये का नोट है, आप और आप इसको एक्सचेंज कर सकते हैं, एक एक के दस सिक्कों से आप एक्सचेंज कर सकते हैं या दो दो के <clears throat> पाँच सिक्कों से एक्सचेंज कर सकते हैं। लेकिन एनएफटी में ऐसा नहीं है, एक एनएफटी के बदले अगर उसका दस रुपये मूल्य है तो सिर्फ दस रुपये आप दे के एनएफटी खरीद लेंगे। अब इस एनएफटी को और पार्ट में आप तोड़ के नहीं बेच सकते हैं। चेहरा पहचान प्रणाली ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ये अभी इसमें बस इतना याद रखिए कि कोलकाता, वाराणसी, पुणे, विजयवाड़ा, बेंगलुरु, दिल्ली हवाई अड्डों पर ये फेस रिकॉग्निशन सिस्टम लागू किया गया है। एक्सटेंडेड रियलिटी क्या है? यह सूचना इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और मेटा इंडिया, इंडिया मेटा द्वारा एक्सआर प्रौद्योगिकी स्टार्टअप में तेजी लाने के लिए सहयोग किया गया है।
ये एक होता है, तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑगमेंटेड रियलिटी, एक होता है मिक्स्ड रियलिटी और एक होता है वर्चुअल रियलिटी। ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या होता है, जैसे आप ऑगमेंटेड रियलिटी का आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि कोई भी मोबाइल आपको लेना है, आप उसमें उसका ए आर सिस्टम देख सकते हैं कि वो उसका मॉडल मॉडल एक्चुअली दिखता कैसा है, थ्री डी मॉडल दिखाता है ऑगमेंटेड रियलिटी। लेकिन और मिक्स्ड रियलिटी में क्या होता है कि इसमें आपको एक हेडसेट पहनाया जाएगा, इसके द्वारा वास्तविक परिवेश के साथ एकीकृत किए गए अनुक्रियाशील आभासी तत्वों के साथ परस्पर क्रिया करा जाएगा। आपको ऐसा एहसास होगा कि आप उसी परिवेश में हैं। ये होती है मिक्स्ड रियलिटी। और वी आर, ये वर्चुअल रियलिटी आभासी वास्तविकता क्या है कि इसमें भी आपको एक हेडसेट पहनाया जाता है, इसके द्वारा एक इंटरैक्टिव व डिजिटल रूप से निर्मित वास्तविक लगने वाले परिवेश का अनुभव कराया जाता है। मतलब जैसे जब आप इस ये मिक्स्ड रियलिटी से भी उन्नत टेक्निक होती है वर्चुअल रियलिटी। इसके तहत जब ही जब भी ये आपको एक ये सिस्टम पहनाया जाएगा आपकी आंखों के सामने, वर्चुअल रियलिटी सिस्टम जब भी आपकी आंखों के सामने पहनाया जाएगा तो इसमें एक इंटरेक्टिव टूल आएगा। जैसे आप इसको पहनने के बाद आप ऑनलाइन शॉपिंग करने घर पे ही बैठ के किसी मॉल में जाएंगे, आप सामान उठाएंगे, आपका वर्चुअल जो भी मॉडल होगा वो सामान उठाएगा, बैग में रखेगा, पेमेंट करेगा, चलाएगा, सारी चीज़ें आपको रियल लगेंगी। ये होता है वर्चुअल रियलिटी में। इनका उपयोग चिकित्सा क्षेत्र में किया जा सकता है, मनोरंजन में तो किया ही जा रहा है, अभियांत्रिकी में भी हो सकता है और रिमोट कार्य में भी ये सहायक होते हैं। Frequency, radio frequency identification, quick response code और एनएफसी, ये तीन टेक्नोलॉजी होती हैं डेटा ट्रांसफ़र की जो न्यूज में रहती हैं। इनमें मेन अंतर क्या है? रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन यह एक वायरलेस सिस्टम है, इसमें टैग या रीडर नामक दो घटक होते हैं। लेकिन बार कोड में क्या होता है, यह द्विआयामी संस्करण है, इसे डिजिटल डिवाइस द्वारा आसानी से पढ़ा जा सकता है। यूपीआई पेमेंट वगैरह बार कोड से बहुत ज़्यादा होते हैं। एनएफसी क्या है, यह एक अल्प दूरी की डेटा ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी है। जैसे दो मोबाइल में एनएफसी टेक्नोलॉजी है, उन दोनों को आपस में टैप करके कुछ सेकंडों के अंदर ही ज़्यादा हैवी डेटा इसमें ट्रांसफ़र किया जा सकता है। NFC near field communication technology. इसकी कार्यात्मक सीमा क्या है, ये 300 गीगाहर्ट्ज से लेकर 9 किलो हर्ट्ज तक 9 किलो हर्ट्ज तक यह उपयोग किया जा सकता है इसका रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी का। और क्विक रिस्पांस में इसकी सीमा क्या है कि इसका अनुपात मतलब आकार से जितना भी स्कैनर है, स्कैनिंग सिस्टम, जैसे ये इसका आकार मान लेते हैं कि यह दो सेंटीमीटर स्क्वायर का है, अब इससे अनुपात वन इस टू टेन होना चाहिए, डिस्टेंस जो है वन इस टू टेन होना चाहिए डेटा। और एनएफसी में क्या है कि एक दूसरे को भौतिक रूप से टच करके या कुछ सेंटीमीटर की दूरी पर डेटा ट्रांसफ़र किया जा सकता है।
इंडिया स्टैक क्या है? इंडिया स्टैक नॉलेज एक्सचेंज यह एक तरीके का एक्सचेंज है जिसका 2022 में एक कार्यक्रम इसके तहत आयोजित किया गया था। इंडिया डॉट ग्लोबल पोर्टल भी इसके तहत भारत में लॉन्च किया गया है और India stack dot global global digital public goods repository में योगदान करने के लिए इसे वैश्विक पहुंच प्रदान करता है। इंडिया स्टैक क्या यह एपीआई का अर्थ एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस है। यह सॉफ्टवेयर मध्यस्थ के रूप में दो एप्लीकेशंस को एक दूसरे से संपर्क करने की सुविधा प्रदान करता है। इसमें एकीकृत भुगतान इंटरफेस यानी कि यूपीआई को, यूपीआई हो गया, CoWIN, DigiLocker, Aarogya Setu, e Sanjeevani, Umang app, Diksha portal आदि को एपीआई में शामिल किया गया है इंडिया स्टैक प्रोग्राम में। इसका लक्ष्य क्या है? जनसंख्या के अधिकांश हिस्से के लिए पहचान डेटा और भुगतान के आर्थिक अवसरों को उपलब्ध करवाना। कुछ और चीज़ें जो न्यूज़ में थी, इंटरनेट के भविष्य पर वैश्विक घोषणा पत्र, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं कि इंटरनेट के भविष्य पर वैश्विक घोषणा पत्र में भारत शामिल नहीं हुआ है। भारत और चीन उन बड़े देशों में हैं जो इस घोषणा के, इस घोषणा में शामिल नहीं हुए हैं। और शामिल, शामिल ना होने का मेन रीज़न है कि इन लोग, ये देश कहते हैं कि इससे संप्रभुता को खतरा उत्पन्न हो सकता है। भारत ने Budapest convention on cyber crime 2001 पर भी हस्ताक्षर नहीं किए। ये दो चीज़ देख सकते हैं कि इंटरनेट के भविष्य पर वैश्विक घोषणा पत्र में भी शामिल नहीं है और Budapest convention on cyber crime 2001 में भी भारत शामिल नहीं है। इंटरनेट गवर्नेंस क्या है? ये कुछ भी नहीं है, कुछ चीज़ें ऐसे ही हैं इसमें। National internet exchange of India, यह क्या है? यह डिजिटल इंडिया विजन के तहत पश्चिम बंगाल में दो नए इंटरनेट एक्सचेंज पॉइंट्स स्थापित किया है, किया गया है, इसलिए चर्चा में है। ये क्या है? इंटरनेट एक्सचेंज है। जैसे स्टॉक एक्सचेंज होता है शेयर मार्केट में, वैसे ही इंटरनेट एक्सचेंज होता है। यह भौतिक नेटवर्क एक्सेस पॉइंट है। प्राथमिक नेटवर्क प्रदाता इससे अपने नेटवर्क को जोड़ते हैं और ट्रैफिक का आदान प्रदान करते हैं। इसे 2003 में स्थापित एक गैर 2003 में एक गैर लाभकारी संस्था के रूप में स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य परस्पर आईएसपी सदस्यों के बीच घरेलू इंटरनेट ट्रैफिक के आदान प्रदान को सुगम बनाना है। यह निम्नलिखित के रूप में भी कार्य कर सकता है, जैसे डॉट इन रजिस्ट्री, जो भी वेबसाइट में आप देखते होंगे कि लास्ट में डॉट इन रहता है। ये इसकी जो रजिस्ट्री होती है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इंडिया द्वारा ही की जाती है। ये ये क्या है? Country code of top level domain dot in जो है, ये क्या है? भारत का कंट्री कोड होता है। इन मतलब इंडिया। तो ये इसमें रजिस्ट्रेशन कौन करता है? National internet exchange exchange of India. और ये Indian registry for internet names and numbers, यह क्या है? जैसे I P I P V four और I P V six का भी आवंटन करता है। ये जो इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस होता है, आईपी एड्रेस होता है, इसका भी रजिस्ट्रेशन कौन करता है? National internet exchange of India के तहत ही किया जाता है। ये इम्पोर्टेंट होता है। National stock exchange of India, इसको फाइव स्टार जितना इम्पोर्टेंट दे सकते हैं। टू अफ्रीका पर्ल, ये भी इम्पोर्टेंट टर्म है। टू अफ्रीका पर्ल क्या है? यह मेटा फेसबुक मेटा फेसबुक फेसबुक का पुराना नाम, मतलब मेटा का पुराना नाम फेसबुक था, ने भारत में दो टू अफ्रीका पल्स का विस्तार करने के लिए भारतीय एयरटेल के साथ साझेदारी की है। टू अफ्रीका पल्स क्या है? यह समुद्र के नीचे बिछाई जाने वाली दुनिया की सबसे लंबी केबल प्रणालियों में से एक है। यह केबल प्रणाली क्या काम करेगी? यह इंटरनेट प्रोवाइड करवाएगी और एशिया, अफ्रीका और यूरोपीय देशों को आपस में जोड़ेगी। टू पर्ल्स किससे रिलेटेड है? रिलेटेड है ये इंटरनेट केबल जो बिछाई जाती हैं समुद्रों में, फाइबर ऑप्टिक्स, उनसे रिलेटेड है to Africa pearls. Global lighthouse network, यह विश्व आर्थिक मंच यह विश्व आर्थिक मंच ने अपने ग्लोबल लाइट हाउस नेटवर्क में तीन कंपनियों को शामिल करने की घोषणा की है। ये तीन कंपनी कौन है? सिप्ला की इंदौर ओरल सॉलिड डोसेज, हैदराबाद स्थित डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी, चेन्नई में स्थित श्री सिटी, चेन्नई में श्री सिटी स्थित मोंडेलेज। अब global global lighthouse network McKinsey and company के सहयोग से विश्व आर्थिक मंच द्वारा संचालित एक पहल है। यह सौ से अधिक विनिर्माताओं का एक समुच्चय है और यह कृत्रिम बुद्धिमत्ता, artificial intelligence, three D printing, big data analytics जैसी चौथी औद्योगिक क्रांति औद्योगिक औद्योगिकियों के कार्यान्वयन की दिशा में महत्वपूर्ण नेतृत्व प्रदान करता है। आईटीयू ये बहुत ज़्यादा अभी इम्पोर्टेंट इसका नहीं है। डिजी लॉकर डिजी लॉकर क्या है कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने डिजी लॉकर को आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन से जोड़ दिया है। डिजी लॉकर में आपके दस्तावेज, प्रमाण पत्र संग्रहित करने, उनको सत्यापन करने कर सकते हैं और इसमें भौतिक दस्तावेजों के उपयोग को कम करना, मतलब कागज़ के उपयोग को कम करना है डिजी लॉकर का उद्देश्य। आप अपनी मार्कशीट वगैरह इसमें रख सकते हैं।
दूरसंचार क्षेत्र में आईपीआर को बढ़ावा देना, आईपीआर क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को बढ़ावा देने के लिए। Road map to promote intellectual property right in telecom sector. इसमें भी बहुत ज़्यादा अभी एग्जाम लायक कुछ दिख नहीं रहा। एक टर्म है एम्बेडेड सिम, ई सिम। ये क्या होता है? ये ट्राई ने मशीन टू मशीन संचार के लिए ई सिम पर परामर्श पत्र जारी किया है। ई सिम एक फॉर्म फैक्टर है, यह फ़ोन में भौतिक रूप से लगा होता है। जैसे सिम आप निकाल सकते हैं बाहर, जो नॉर्मल सिम होती है उसको आप बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन ई सिम उसमें इन मतलब उसी में लगा होता है, चिप सिस्टम में ही लगा होता है। ये प्रोग्रामेबल सिम कार्ड का एक रूप है। इसे सोल्डरिंग द्वारा डिवाइस के प्रिंटिंग सर्किट बोर्ड में स्थायी रूप से लगा दिया जा सकता है। आप इसको रिमूव नहीं कर सकते हैं। सिम कार्ड को भौतिक रूप से बदले बिना ही रिमोट प्रोविजनिंग के द्वारा सिम प्रोफाइल में परिवर्तन किया जा सकता है। अगर आपको नंबर वगैरह चेंज करवाने कर सकता है तो ये किया जा सकता है। यह परंपरागत सिम के विपरीत कई एप्लीकेशंस का समर्थन करती है, साथ ही इसे दूरस्थ रूप से आवश्यकता अनुसार संशोधित किया जा सकता है। आर्यभट्ट वन चर्चा में था। यह क्या है आर्यभट्ट वन? यह एनालॉग चिपसेट का एक प्रोटोटाइप विकसित किया गया है भारतीय वैज्ञानिकों के द्वारा आर्यभट्ट वन नाम से। यह analogue reconfiguration technology and bias scalable hardware for AI task को पूरा करता है। इसमें याद रखिए कि यह एक एनालॉग चिपसेट है। आर्यभट्ट वन कोई मिसाइल नहीं है, कोई उपग्रह नहीं है, यह एक एनालॉग चिपसेट है। अगला साइबर सुरक्षा से जुड़े कुछ मुद्दे हैं। साइबर सुरक्षा पर दिशा निर्देश, इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्रिप्टो जैकिंग, ये पूछा जा सकता है क्रिप्टो जैकिंग क्या है। हाई जैकिंग आप सुने होंगे, मतलब हाइट में जाके किसी को किडनैप कर लेना, हाई जैकिंग। क्रिप्टो जैकिंग क्या है? ये एक तरीके का साइबर हमला है। इसका पता लगाना मुश्किल होता है। इसमें कंप्यूटिंग डिवाइस से हमलावर हैक कर लेता है और बाद में अवैध रूप से क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग के लिए इसके संसाधनों का उपयोग करता है। इसमें क्या करते हैं कि आप अपना लैपटॉप खोले, आपके लैपटॉप को किसी ने हैक कर लिया, मतलब एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं कि आपके लैपटॉप को किसी ने हैक कर लिया है। अब वो क्या करेगा कि आपके लैपटॉप का उपयोग आपकी अनुमति के बिना आपका लैपटॉप माइनिंग करेगा और वो जो माइनिंग के द्वारा जो क्रिप्टो करेंसी उसको मिलेगी वो हैकर के अकाउंट पे जाएगी, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा कि आपका कंप्यूटर सिस्टम माइनिंग के लिए उपयोग हो रहा है और आपका कंप्यूटर सिस्टम जल्दी ही ख़राब हो जाएगा। यही है क्रिप्टो जैकिंग। कॉइन माइनिंग एक वैध व प्रतिस्पर्धी प्रक्रिया है। कॉइन माइनिंग कोई अवैध प्रक्रिया नहीं है, लेकिन इसको अवैध तरीके से की जाती है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, दूसरे का कंप्यूटर यूज कर लेते हैं क्रिप्टो जैकिंग के माध्यम से, उसको पता ही नहीं चलता है। इनका उपयोग नए क्रिप्टो कॉइन्स को प्रचलन में लाने के लिए लेन देन सत्यापित करने के लिए किया जाता है। ब्लॉकचेन में जोड़े जाने वाले सत्यापित लेन देन के ब्लॉक्स उत्पन्न करने के लिए जटिल कंप्यूटेशन समस्याओं को हल करना होता है। ब्लू बगिंग क्या है?
यह हैकिंग का ही एक रूप है। साइबर हमला हमलावरों को अपने खोज योग्य ब्लूटूथ कनेक्शन के माध्यम से एक डिवाइस तक पहुंचने में सक्षम बनाता है। ये ब्लूटूथ डिवाइस आपके मोबाइल का ब्लूटूथ डिवाइस ऑन है तो ये उसी ब्लूटूथ के थ्रू आपका मोबाइल हैक कर लेंगे। इसमें ब्लूटूथ कनेक्शन एक बार उनको जब मिल जाता है तो वह जो भी आइडेंटिफिकेशन या कि जो भी सर्टिफिकेशन प्रोसेस होती है, प्रमाणीकरण प्रोसेस होती है, उसको वह हैकर्स बाईपास कर लेते हैं। और एक बार किसी डिवाइस में ब्लू बग आ जाने के बाद एक हैकर कॉल को सुन सकता है, संदेश पढ़ सकता है और मैसेज भेज भी सकता है और आपके जो भी कॉन्टैक्ट होंगे उनको चुरा सकता है, उनको बदल सकता है। रोकने के लिए क्या उपाय हैं? उपयोग ना हो तो ब्लूटूथ बंद कर दो, डिवाइस को अपडेट करो और सार्वजनिक वाईफाई का सीमित उपयोग करो। हर्मिट, ये भी न्यूज़ में काफ़ी था। हर्मिट क्या है? यह एक स्पाईवेयर है जो कि आईओएस और एंड्रॉयड दोनों में, दोनों को प्रभावित करता है। यह वाणिज्यिक स्पाई स्पाईवेयर मतलब इसका वाणिज्यिक तौर पर उपयोग किया जाता है। जैसे कजाकिस्तान, इटली और उत्तरी सीरिया की सरकारों द्वारा अपने नागरिकों पर इसका उपयोग किया जाता है। हर्मिट एक स्पाईवेयर है, इसको याद रखिएगा। ना कोई लड़ाकू विमान है, ना कोई पनडुब्बी है, ना कोई युद्धपोत है। हर्मिट क्या है? एक स्पाईवेयर है। परम पोरुल, परम पोरुल क्या है? यह एक आधुनिक सुपर कंप्यूटर है, आधुनिक नहीं अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर है परम पोरुल। इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत के द्वितीय चरण के तहत एनआईटी तिरुचिरापल्ली में स्थापित किया गया है। परम पोरुल एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर है। परम पोरुल के निर्माण के लिए उपयोग किए जाने वाले अधिकांश घटकों का निर्माण देश में ही हुआ है, उसकी असेंबलिंग भी देश के भीतर ही हुई है। इसके तहत अब तक 24 पेंटाफ्लॉप की कंप्यूटिंग क्षमता के साथ देश भर में 15 सुपर कंप्यूटर स्थापित किया जा किए जा चुके हैं। नेशनल कंप्यू सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत अब तक 15 सुपर कंप्यूटर भारत में स्थापित किए जा चुके हैं। स्वदेशी रूप से असेंबल किया गया पहला सुपर कंप्यूटर परम शिवाय था। परम शिवाय स्वदेशी रूप से असेंबल किया गया पहला सुपर कंप्यूटर था। टू रैंडम नंबर जनरेटर ये इंपॉर्टेंट नहीं है। तिहान, तिहान को आप देख सकते हैं कि यह भारत के पहले नेविगेशन सुविधा केंद्र तिहान का उद्घाटन आईआईटी मद्राबाद आईआईटी हैदराबाद में किया गया था। यह मानव रहित जमीनी और हवाई वाहन परीक्षण दोनों के लिए विकसित किया गया है। तिहान क्या है? यह स्वायत्त नेविगेशन सुविधा है। बेसिकली यह एक नेविगेशन सुविधा है और प्रौद्योगिकी मंत्रालय की एक बहुविषयक पहल है। तिहान में इतना याद रखना है, तिहान क्या है? नेविगेशन सुविधा केंद्र, नेविगेशन सुविधा केंद्र। ये भविष्य की पीढ़ी की स्मार्ट मोबिलिटी तकनीक में एक वैश्विक दिग्गज, इसका उद्देश्य है वैश्विक दिग्गज बनना। और उद्योगों, अनुसंधान विकास प्रयोगशालाओं तथा शिक्षाविदों को स्वायत्त नेविगेशन अनुसंधान के लिए एक मंच प्रदान करना। तिहान राष्ट्रीय अंतः विषय साइबर भौतिक प्रणाली मिशन के तहत 25 प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्रों में से एक है।
तीसरा टॉपिक अगले वीडियो में हम इसको कवर करेंगे, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को। अगर आप यहाँ तक बने हुए हैं, थैंक यू फॉर वॉचिंग।